दोस्तों नमस्कार, मैं आपका अपना श्रवण CLC Sikar से आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूं CLC DEFENCE ACADEMY के प्लेटफॉर्म पे। आप सब जानते हैं सेशन 2022 से आपके अपने CLC ने डिफेंस का एक सेपरेट विंग लॉन्च किया है NDA के लिए, NAVY के लिए, AIR FORCE के लिए। अभी 10 अप्रैल 2022 को NDA का इस सेशन का फर्स्ट पेपर हुआ। फर्स्ट पेपर का मतलब है NDA साल में दो बार होता है, एक बार अप्रैल में होता है और एक बार सितंबर में होता है। तो अभी 10 अप्रैल को NDA का पेपर हुआ। दो पेपर आते हैं। फर्स्ट पेपर में आप सब जानते हैं 120 क्वेश्चन मैथ से आते हैं, जिनका लेवल बोर्ड से ऊपर होता है और JEE मेंस थोड़ा सा नीचे होता है। एक पेपर में 150 क्वेश्चन आते हैं, जहाँ 50 क्वेश्चन इंग्लिश के होते हैं और बाकी जो 100 हैं उनमें physics, chemistry, general science, political, history, GK, current affairs, ये सारे मिलके 300 नंबर का फर्स्ट पेपर, 600 का सेकंड पेपर, 900 नंबर का NDA का कुल एग्जाम होता है। 10 को एग्जाम हुआ। आज आपके अपने CLC, CLC SIKAR YouTube channel पे इस पूरे पेपर का वीडियो सॉल्यूशन आपको देने जा रही है। तो मैं उम्मीद रखता हूं, विश्वास करता हूं कि आप इस पूरे वीडियो को देखने के बाद आपको ये विश्वास हो जाएगा कि CLC डिफेंस में उतना अच्छा काम शुरू कर चुकी है जितना काम CLC JEE और NEET के लिए कर रही है। तो दोस्तों आज मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं 11 अप्रैल 2022 को। आपके अपने CLC 5 मई 2022 से NAVY, AIR FORCE, NDA अगले सेशन के बैच स्टार्ट करने जा रही है। यानी टेंथ के बाद इलेवन ट्वेल्थ आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं और ट्वेल्थ के बाद आप टारगेट का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। मैं बहुत क्लियर कर देता हूं, बिल्कुल उसी थीम पे हम लोग काम करेंगे जो हमारी JEE और NEET की थीम है, वैसी थीम हमारी NDA, NAVY, AIR FORCE के लिए रहेगी। पूरी सेपरेट टीम है, सेपरेट सिस्टम है। जैसा आप जानते हैं SIKAR में हर्ष रोड पे एक 18 बीघा में एक बहुत अच्छा कैंपस DEFENCE ACADEMY के नाम पे ही हम डेवलप कर रहे हैं। बच्चों के हॉस्टल की व्यवस्था, बच्चों के स्पोर्ट्स की व्यवस्था, बच्चों की, अ, फिजिकल एक्टिविटी की व्यवस्था, फिजिकल ट्रेनर। कहने का एक ही बात है, जिस विश्वास से आप CLC पे NEET और JEE के लिए आते हैं, उतने ही विश्वास के साथ आप CLC DEFENCE ACADEMY में जुड़ सकते हैं। यह श्रवण का आपसे कमिटमेंट है। नमस्कार दोस्तों, तो आप पेपर देखें और एंजॉय करें। Thank you. जय CLC।
Hello student, myself Rinkesh Kumar Gupta, team mathematics CLC Sikar. First time CLC start करने जा रही है NDA DEFENCE ACADEMY की क्लासेज। तो अपन डिस्कस करते हैं इस टाइम जो NDA का पेपर हुआ है 2022 में, पेपर 1 कोड 1 है इसका मैथमेटिक्स, इसमें टोटल अपने क्वेश्चन है 120। तो चलो अपन डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट।
क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बोला गया है आपको टू डिटरमिनेंट गिवन है delta one and delta two. Delta one is this part and delta two is this part, where P Q R not equal to, then delta one plus delta two is zero, always positive, always negative, positive if P Q R positive, else negative. तो देखो क्या करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप इन दोनों डिटरमिनेंट को देखोगे बेटा तो उससे क्या सी करोगे, ये जो सेकंड डिटरमिनेंट है आप इसको फर्स्ट डिटरमिनेंट में क्या कर सकते हो, कन्वर्ट। तो देखो उसकी थीम क्या है, क्या करो, ये आपको पता होना चाहिए कि जब आप रो को कॉलम से क्या करते हो interchange, then value of determinant is unchanged. तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करो, आप डेल्टा टू में रो को कॉलम से क्या कर दो इंटरचेंज। तो क्या गए one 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 Q R P और this is R P and Q. This part आने के बाद अब थोड़ा समझो अपन को लाना क्या है, डेल्टा वन और डेल्टा टू में कंपेरिजन करना है। इस कॉलम वन की ऑल एलिमेंट वन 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 तो ये तो आ चुका है। सी टू कॉलम में पी क्यू आर चाहिए, तो पी क्यू आर, पी के बाद क्यू लाना है, क्यू के बाद आर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या किया अपन ने, आर वन को are to से, आर वन is या R two is replace by R two and R one. आप are to और आर थ्री को क्या कर दो रिप्लेस। और अपन को पता है कि जब भी अपन टू रो या कॉलम को क्या करते हैं interchange, then value of determinant is changed. तो क्या आ गया, ये आ गया delta two equal to one one one, this part as it is, और ये आ गया पी क्यू आर पी। क्या आ गया, आपने क्या किया, इन दोनों को क्या कर दिया इंटरचेंज। तो देखो ये आर पी, ये तो रोज सेम है, और एक लगाना है माइनस, क्योंकि रो और कॉलम को इंटरचेंज करने पे वैल्यू नेगेटिव बन जाएगी, पॉजिटिव है तो नेगेटिव, नेगेटिव है तो पॉजिटिव। अब क्या करें, आपको फर्स्ट कॉलम में लाना है पी क्यू और सेकंड में क्यू आर। तो देखो अगेन आर वन और are to को क्या कर दो इंटरचेंज। जैसे ही आप आर वन are to को करोगे इंटरचेंज तो अगेन साइन क्या होगा चेंज, तो प्लस नेगेटिव प्लस बन जाएगा आपका। तो डेल्टा टू क्या जाएगा आपका डेल्टा वन के इक्विवेलेंट। तो आपसे पूछा गया कि बताओ delta one plus delta two की वैल्यू क्या होगी। तो delta one plus delta two की वैल्यू के लिए क्या करोगे आप, ये आ गया टू डेल्टा वन। अब अल्टीमेटली आपको क्या करना है, डेल्टा वन की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो कुछ ना करें, चाहो तो आप इसमें ऑपरेशन लगा सकते हो, R one replace by R one minus R two और R two replace by R two minus I three. इसका बेनिफिट क्या है, जब भी किसी रो और कॉलम में एलिमेंट वन वन है तो उसको ओपन करने का बेटर ऑप्शन है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या अप्लाई करो ऑपरेशंस और then उसको क्या करो क्लब या सिंप्लीफाई कर दो। तो जैसे ही आप इसमें टू ऑपरेशंस अप्लाई करोगे तो बेटा इसकी वैल्यू आती है माइनस टाइम्स ऑफ, इसको ओपन कर देना सिंपल, P square plus Q square plus R square minus P Q minus Q R minus R P. अब ये आने के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जब भी ये एक्सप्रेशन गिवन हो तो उसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो क्या करते हैं इसके लिए, इसको आप टू से करो मल्टीप्लाई डिवाइड, तो जब टू से मल्टीप्लाई करोगे आप तो क्या जाएगा, वन बाई टू तो बाहर आ गया, और इसको सब में टू से क्या कर दो मल्टीप्लाई, और टू से मल्टीप्लाई करोगे आप तो देखो किसका फॉर्मूला बन जाएगा, एक पी स्क्वायर लेट करो, एक क्यू स्क्वायर और एक माइनस पी क्यू, तो ये बन गया पी माइनस क्यू का whole square. Similarly one Q square one R और this part, तो ये बन जाएगा क्यू माइनस आर का whole square plus R minus P का होल स्क्वायर। इसको ओपन करो, ये सेम वे करो, और आपको पता है होल स्क्वायर की वैल्यू ऑलवेज कैसी होगी, पॉजिटिव, तो इन तीनों पॉजिटिव का सम पॉजिटिव और आगे क्या नेगेटिव, तो अल्टीमेटली इस delta one plus delta two की वैल्यू ऑलवेज कैसी होगी, नेगेटिव, तो then आपको इसका ऑलवेज नेगेटिव थर्ड ऑप्शन क्या करना है फिर, ठीक है। उसके बाद देखो सेकंड क्वेश्चन क्या है, आपको गिवन है A minus B, B minus C और सी माइनस ए, इसकी वैल्यू तो गिवन है बेटा टू, एंड ए बी सी का प्रोडक्ट क्या गिवन है six, then what is the value of this part. तो क्या करें, पहले इस डिटरमिनेंट को सोल्व कर देते हैं। तो देखो बस सिंपल सा ऑप्शन है, इस C one column, C two column और सी थ्री कॉलम में कौन कॉमन आ रहा है, ए बी सी। तो जैसे ही आप इसमें से ए बी सी कॉमन लोगे तो रिमेनिंग पार्ट क्या आ गया, one one one, this is A B C और this is A square B square और सी स्क्वायर। और आप ये याद रखें इस डिटरमिनेंट की वैल्यू तो आप मोस्टली याद होनी चाहिए सबको, one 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 A B C A square B square C square, और या फिर इसको आप एक्सपेंड कर दो, जैसे ही आप इसको सोल्व करोगे तो वैल्यू आती है A minus B, B minus C and C minus C, ठीक है, रिमेंबर this. तो इसकी वैल्यू तो क्वेश्चन में गिवन है टू और ए बी सी का प्रोडक्ट गिवन है सिक्स, तो six into two is twelve, तो then इसका सेकंड ऑप्शन आपको फिल करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, under which the following conditions does the determinant vanishes, मतलब आपको तीन कंडीशन गिवन है, A plus B plus C zero, this part three A B C और this part. तो बताना है कि बताओ इसकी वैल्यू जीरो कब हो सकती है। थोड़ा समझे इसको, A B C B C A C A B, इस डिटरमिनेंट की वैल्यू को जीरो लाना है तो बताओ ए बी सी में क्या क्या रिलेशन हो सकते हैं। तो अपन इसको रिवर्स करते हैं, इसको जीरो मान के देख लेते हैं कि क्या क्या ऑप्शंस आ सकते हैं। तो जैसे ही आप इस डिटरमिनेंट को जीरो लेट करोगे तो ये भी रिमेंबर this A B C, ये कुछ मैट्रिक्स डिटरमिनेंट्स ऐसी जिनकी वैल्यू को आप डायरेक्ट याद करो, अदरवाइज टाइम वेस्ट होगा। कोई बात नहीं, आप इसको नॉर्मल ओपन करो तो वो एक्सप्रेशन आ जाएगा। जैसे ही आप इसको सिंप्लीफाई करते हो बेटा तो ये सोल्व करने पे आता है A B C minus A cube minus B cube minus C cube equal to zero. तो अल्टीमेटली इससे कितना आ गया, A cube plus B cube plus C cube equal to three A B C.
तो देखो इसके रिगार्डिंग एक तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, ये स्टेटमेंट ट्रू है। उसके बाद ये आपको पता होना चाहिए A cube plus B cube plus C cube का फॉर्मूला लिखते हैं अपन, A plus B plus C, अगले ब्रैकेट में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, minus A B minus B C minus C A और plus three A B C cancel out, तो इक्वल टू क्या आ गया जीरो। तो या तो ये जीरो होगा तो A plus B plus C zero या दिस पार्ट जीरो, तो दिस पार्ट। तो इसके all three statement are true. तो देन आपको टिक करना है A B C, fourth option correct होगा। देखो क्वेश्चन फोर क्या है, consider the following in respect of the matrices. आपको थ्री मैट्रिक्स गिवन है। मैट्रिक्स ए, ये मैट्रिक्स है वन क्रॉस टू की, एक रो है टू कॉलम है, एम एन। जो मैट्रिक्स बी है इसमें कोमा लगाने की रिक्वायरमेंट थी नहीं, बट एग्जाम में लगा हुआ था, कोई बात नहीं। ये भी आपकी वन क्रॉस टू की है और ये मैट्रिक्स है आपकी टू क्रॉस वन की, रो वन रो टू है, कॉलम वन है। तो बताओ which of the following statement are true. First statement given है C A equal to C B, A C equal to B C, और ये है C A plus C B equal to, हाँ सही है, C A plus C B equal to C A C B, ये तो वैसे ही ट्रू है हमेशा, ठीक है। तो देखो कैसे करना है, और देखो ऐसे कर सकते हैं, जब भी आपको टू मैट्रिक्स को ऐड करना है तो उनका ऑर्डर सेम होना चाहिए। तो यस सर, इसमें ए और बी का ऑर्डर सेम है, one cross two one cross two, तो आप ए और बी को क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। तो जो मैट्रिक्स सी है इसका ऑर्डर तो क्या है टू इंटू वन। जब आपने ए में बी को ऐड किया तो दोनों मैट्रिक्स का ऑर्डर सेम है, तो आप इसको जी में ऐड कर सकते हो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को। तो जब इसको ऐड किया तो ये मैट्रिक्स किसकी फॉर्म होगी, वन इंटू टू की। और देखो इन दोनों का वन सेम है, इसका कॉलम इसके रो के इक्विवेलेंट है, तो आप इन दोनों को क्या कर सकते हो, मल्टीप्लाई। तो इसका थर्ड ऑप्शन तो ऑलवेज ट्रू होगा। बस केवल आपको अब चेक करना है रिमेनिंग ऑप्शंस को। इसका फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट आपको क्या करना चाहिए। तो देखो एक बार तो बोला गया C A equal to C B, तो चलो एक काम करते हैं अपन सी को ए से मल्टीप्लाई करते हैं। तो मैट्रिक्स सी कौन है बेटा, एम माइनस एम, और मैट्रिक्स ए इज एम और एन। ये कितने की है, टू इंटू वन की, और ये क्या वन इंटू टू की। तो देन आपको पता होगा जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगी, टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स होगी। और जब भी टू मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करना तो कैसे करते हैं, रो को कॉलम से। तो इस एम को करोगे इस एम से तो ये एम स्क्वायर आ गया, इस एम को इससे करोगे तो ये एम एन आ जाएगा आपका। फिर अपन are to की बात करते हैं, माइनस एम को प्लस एम से किया तो अगेन माइनस के एम स्क्वायर आ गया, और माइनस एम को एन से किया तो क्या जाएगा, माइनस के एम एन। ये लो, ये तो आ गया सी ए। सी ए के बाद बात आती है सी बी की। तो सी बी के लिए क्या करोगे, सी को बी से मल्टीप्लाई, तो सी तो कितना था एम माइनस एम और बी है बेटा माइनस एन माइनस एन, तो वही same method row by column. तो एम को एन से किया तो माइनस एम एन, एम को इससे किया तो माइनस के एम स्क्वायर, माइनस एम को एन से किया तो प्लस एम एन और रह जाएगा एम स्क्वायर। तो ये दोनों तो अनइक्वल है, तो C A not equal to C B हो गया। जब आप ए सी को करोगे बी सी से तो ये अगेन आपकी मैट्रिक्स क्या होंगी इक्वल, तो देन आपको इसका B and C option fill करना है, तो उसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, एक मैट्रिक्स गिवन है A equal to this part, then what is A adjoint A is equal to. आपको ए एडजॉइंट ए की वैल्यू चाहिए। तो देखो एक बात ध्यान रखें, ये फॉर्मूला या remember this, A adjoint A की वैल्यू क्या होती है, mod A I N. I N का मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स, मतलब आपको इसमें मॉड ए की वैल्यू चाहिए। तो देखो जब इस मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट लोगे आप तो क्या जाएगा, determinant of A equal to, देखो ये दोनों एलिमेंट जीरो है तो आप क्या करोगे, इस वन के रिगार्डिंग ओपन करोगे, तो दिस इंटू दिस तो आ गया टू साइन स्क्वायर थीटा और minus minus plus two cos square theta, तो two sine square theta plus two cos square theta, two common लोगे तो टू इंटू वन इज टू, तो ए का डिटरमिनेंट क्या होगा टू, तो ये सोल्व करने पे आंसर आ गया टू ऑफ आई। तो देन इसका फोर्थ ऑप्शन आपको फिल करना है। उसके बाद सिक्स क्वेश्चन क्या है, for what value of K is the matrix this part is singular. आपको पता होना चाहिए any matrix singular matrix then determinant of A equal to zero. कोई भी मैट्रिक्स अगर सिंगुलर मैट्रिक्स है तो उसका डिटरमिनेंट क्या होगा जीरो। और अगर मैट्रिक्स का नॉन सिंगुलर, नॉन सिंगुलर का मतलब जिसका अपन इनवर्स फाइंड आउट कर सकते हैं, और किसी भी मैट्रिक्स का इनवर्स कब ले सकते हो जब उसका डिटरमिनेंट क्या होना चाहिए नॉन जीरो। तो सिंगुलर का मतलब है ए का डिटरमिनेंट क्या करोगे जीरो। तो चलो इसके डिटरमिनेंट की वैल्यू को जीरो कर दो, थोड़ा चाहो तो उसको सिंप्लीफाई कर सकते हो आप। एक काम करो कॉस टू थीटा का फॉर्मूला अप्लाई कर दो तो उससे क्वेश्चन थोड़ा सिंपलेस्ट बन जाएगा। पहली बात तो सुनो, one minus two cos sine square theta का मतलब क्या लिखते हैं अपन, इसका क्या करना है डिटरमिनेंट जीरो, साथ ही साथ सिंप्लीफाई करो, two cos two theta is it, थोड़ा लेंथ ही करते हैं इसको, ये क्या है टू कॉस टू थीटा, ये भी आ गया टू कॉस टू थीटा और this is six. One minus two sine square theta का फॉर्मूला क्या होगा two cos two theta, cos two theta sorry, और ये भी क्या आ गया कॉस टू थीटा, ये थ्री है, ये वन, टू के एंड के। तो देखो केयरफुली समझो, जब आप इसमें से टू कॉमन लोगे तो क्या रहेगा, cos two theta, cos two theta three, मतलब ये आर वन रो और R two row both are identical. और आपको पता होना चाहिए किसी भी डिटरमिनेंट के अंदर टू रो या टू कॉलम अगर आइडेंटिकल हैं तो डिटरमिनेंट की वैल्यू ऑलवेज क्या होती है, जीरो। तो ये डिटरमिनेंट ऑलवेज जीरो होगा, तो आप के की वैल्यू कुछ भी लो इसको ऑलवेज क्या करेगी, सेटिस्फाई। तो ओनली जीरो, ना only two, only one, any real value, all values of k, k की ऑल रियल वैल्यूज के लिए क्या होगा, डिफाइन। तो देन इसका फोर्थ ऑप्शन फिल करना है अपन को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, let A be a non singular matrix. ये नया वर्ड आ गया, अभी तो क्या था सिंगुलर मैट्रिक्स, इसमें बोला गया नॉन सिंगुलर। कोई भी मैट्रिक्स अगर नॉन सिंगुलर है इसका मतलब उसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, तो डिटरमिनेंट ऑफ ए की वैल्यू क्या लेनी, नॉन जीरो। एंड बी आपको गिवन है एडजॉइंट ऑफ ए, बी क्या गिवन है बोलो, adjoint of A. Which of the following statement is oblique are correct. First statement तो गिवन है आपको A B equal to B A, क्या ए बी की वैल्यू बी ए के इक्वल होगी? Second is A B is a scalar matrix, चलो देखते हैं। और third is A B can be null matrix. तो देखो ऐसे समझो, बी इक्वल टू गिवन है आपके पास एडजॉइंट ए, तो आपको ए बी को बी चेक करना है। तो अपन ने एक फॉर्मूला पढ़ा है, A adjoint A equal to mod A I N. क्या पढ़ा है, A adjoint A equal to mod A I N. अपन को चलो बी की बात करनी है, ए बी को बी ए लाना है, तो सबसे बेटर ऑप्शन ये है ना, ये A B equal to B. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको एक काम करो, ये ज्यादा बेटर है, इसको आप ए से करो प्री मल्टीप्लाई, तो कितना जाएगा ये, ये आ गया A B equal to A adjoint of A. और बेटा ए एडजॉइंट ए का मतलब क्या लिखते हैं अपन, मोड ए आई एन, ठीक है। तो ए बी इक्वल टू आ गया ए एडजॉइंट ए, सिंपल। और याद रखें ए एडजॉइंट की वैल्यू क्या होती है, मोड ए आई एन। अब क्या करो, इसी को ए से मल्टीप्लाई करो, बट करो पोस्ट मल्टीप्लाई, मतलब बाद में। तो आप लिख सकते हो B A equal to adjoint A into A, adjoint A into A. और ये भी याद रखें ए एडजॉइंट ए और एडजॉइंट ए दोनों की वैल्यू क्या होती है, इक्वल। ये एक प्रॉपर्टी है, इसको ड्राइव भी कर सकते हैं अपन। तो ये भी क्या आ गया, मोड ए आई एन। तो फर्स्ट ऑप्शन तो ट्रू है, ए बी इक्वल टू क्या होगा, बी ए, तो दिस इज ऑलवेज ट्रू। उसके बाद A B is a scalar matrix. हाँ, स्केलर मैट्रिक्स का मतलब क्या होगा, देखो I N, जब आप I N को डिटरमिनेंट ऑफ ए से मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, डिटरमिनेंट ऑफ ए, ये सारे एलिमेंट जीरो। और सिंपल सी बात है, अगर प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट तो क्या हो, इक्वल, और remaining all elements are zero, तो it's called scalar matrix. तो ये भी अपना क्या होगा, ट्रू स्टेटमेंट है। A B can be null matrix, A B can be null matrix. क्या ए बी नल मैट्रिक्स हो सकती है क्या? तो कोई भी मैट्रिक्स नल मैट्रिक्स होने के लिए काम करते हैं। अपने पास आ गया A B equal to B A. अब आप इधर ध्यान दो, आपने लिखा A B equal to mod A I N, आप इसका दोनों तरफ ले लो डिटरमिनेंट, क्या ले लो, बोथ साइड डिटरमिनेंट। जब इसका दोनों तरफ आप डिटरमिनेंट लोगे तो क्या आएगा, देखो मोड ए मोड बी, क्योंकि A B can be null matrix. ये देखना है कि ए बी का जो मल्टीप्लाई है वो नल मैट्रिक्स हो सकता है क्या। तो देखो उसके लिए कैसे करोगे आप, समझो। तो देखो क्या किया इसके बाद अपन ने, तो अपन को ये देखना है कि ए बी क्या नल मैट्रिक्स हो सकती है। तो देखो आपने ए बी की वैल्यू फाइंड आउट की है बी ए की, तो ए बी की वैल्यू क्या मिली, दिस पार्ट। तो अब आप ये बताओ ए बी क्या नल मैट्रिक्स हो सकती है क्या? क्यों? क्योंकि मोड ए की वैल्यू जीरो नहीं होगी इसमें, क्योंकि ए जे लिखा ना अपने determinant of A non zero, तो ए बी कितना आपका दिस मैट्रिक्स, और इस मैट्रिक्स में अगर ये डिटरमिनेंट ऑफ ए जीरो बन जाता तो फिर तो क्या बोलोगे नल मैट्रिक्स, बट ये जीरो नहीं होगा, तो देन इसका स्टेटमेंट ए और स्टेटमेंट बी ही क्या होगा करेक्ट। तो आपको फिल करना है ए एंड बी ओनली, तो सेकंड ऑप्शन इसका फिल करोगे। उसके बाद देखो एट क्वेश्चन क्या है, consider the following statement in respect of square matrix A and B of the same order. आपके पास टू मैट्रिक्स है ए और बी और दोनों का ऑर्डर सेम है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, A B is a null matrix then at least one of A and B null matrix. ये रिमेंबर दिस, टू मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई अगर नल मैट्रिक्स का मतलब जीरो है तो it is not necessary that कि any one of the matrix is non zero. Two non zero matrix का मल्टीप्लाई भी क्या आ सकता है, जीरो आ सकता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है, इसको रिमेंबर दिस। आप एग्जांपल लेके ट्राई भी कर सकते हो। If A B is a identity matrix then B A equal to A B, हाँ ये सही है शायद। अगर ए बी का मल्टीप्लाई क्या identity, A B equal to आ रहा आई, तो A B equal to I है तो ठीक है, A B equal to I है तो मैं बी ए को भी क्या लिख सकता हूँ, आई लिख सकते हैं। और तो क्या लगाना चाहिए इसमें, A and B is a identity matrix then B A equal to A B. चलो A B equal to I आ गया, आपको बी ए लाना तो बी ए लाने के लिए काम कर सकते हैं, ए बी को आई लेट करके अब B A equal to A B let करो, तो आप इसको मैथमेटिकली भी कर सकते हो या इसी से अपन ट्राई कर सकते हैं। तो A B equal to I आ गया। अब ए बी के बाद बी ए लाने के लिए इसको ए से मल्टीप्लाई कर दो, A B A equal to A, A B A equal to क्या आ गया ए, और A B A equal to A आ गया। तो देन अब सुनो, आप को बी ए की वैल्यू चाहिए, क्या चाहिए बी ए, तो इसका ए के साथ क्या कर सकते हैं अपन इनवर्स। जैसे ही आप इसका ए के साथ इनवर्स करोगे तो ए इनवर्स ए इनवर्स चला गया, तो बी ए इक्वल टू क्या जाएगा दोबारा आई ए जाएगा, क्या जाएगा बोलो आई। तो अपन बोल सकते हैं कि हाँ ए बी और बी ए दोनों क्या है इक्वल हैं, तो इसका only second option is correct, तो उसको सेकंड फिल करना आपको। उसके बाद देखो नाइन्थ क्या है, A is identity matrix of order 3 and B its transpose. तो ध्यान रखें बी का मीनिंग क्या है, ए ट्रांसपोज बोला गया, बी का मीनिंग क्या बोलो ए ट्रांसपोज। तो बताओ C equal to A plus B, what is the determinant of C equal to A plus B. C की वैल्यू बोली गई है ए प्लस बी और बी की जगह क्या लिख सकते हैं ए ट्रांसपोज। और आपको पता होगा ना चाहिए ए अगर आपकी आइडेंटिटी मैट्रिक्स है तो ए का मतलब आई मान लें, ये लो ए को क्या बोलेगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो ए अगर आई है तो लिख देते हैं आई, और आई का ट्रांसपोज भी क्या होगा आई, तो कितना आ गया टू ऑफ आई, तो बेटा अपना सी आ गया टू आई। अब इसका लेना डिटर्मिनेंट, तो टू आई का क्या लोगे डिटर्मिनेंट। ध्यान रखें इसका ऑर्डर थ्री बोला गया, तो एक प्रॉपर्टी है रिमेंबर दिस, जब भी किसी स्केलर को आपने मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई किया और बाद में उसका क्या लेते हो डिटर्मिनेंट, तो क्या करते हैं इसमें से के को बाहर लेते तो के की पावर एन ए का डिटर्मिनेंट, और where n is order of the determinant. तो इसका आंसर क्या आएगा, आई का ऑर्डर कितना थ्री, तो टू की पावर थ्री तो कॉमन आ गया, और ये आ गया आई का मोड, आई का मोड हमेशा वन होता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स का, तो इसका आंसर एट फिल करना है। तो देन फोर्थ ऑप्शन इसका क्या होगा करेक्ट होगा। उसके बाद देखो टेंथ क्वेश्चन क्या है, let A and B are non singular matrices. A और बी आपकी क्या नॉन सिंगुलर का मतलब इनका determinant of A non zero बोला गया, सेम ऑर्डर है, ए बी इक्वल टू ए और B A equal to B के बने, इसको लिख देते हैं इधर। एक बार तो बोला गया कि आप ए बी को ए ले सकते हो और बी ए को अपन भी ले सकते हैं। तो which of the following statement is are correct. Statement A तो क्या है A square equal to A, एक है A B square equal to A square B. तो चलो देखते हैं कैसे चेक करोगे। एक तो बोला गया A B equal to A, तो इसके लिए एक काम करते हैं, इसको आप ए से मल्टीप्लाई करो, पोस्ट मल्टीप्लाई, पोस्ट का मतलब बाद में। अपन को ए स्क्वायर लाना है, तो ए स्क्वायर लाने के लिए मैंने क्या किया, इसको ए से पोस्ट मल्टीप्लाई किया। अब कुछ स्टूडेंट बोलेंगे सर पोस्ट क्यों किया, इसको इसलिए किया पोस्ट क्योंकि आप बी ए की वैल्यू बी पुट कर सकते हो। तो कितना जाएगा ये, ये आ गया A B equal to A square, yes sir. और बाद में ए बी की जगह अगेन ए लिख सकते हैं, तो क्या आ गया A square equal to A. तो ये स्टेटमेंट इसका हंड्रेड परसेंट क्या बोलो ट्रू होगा। अगेन सुनो, अब अगला क्या लाना है, A B square equal to A square B. A B square लाना, तो मैंने एक काम किया, इसको बी से ए बी स्क्वायर चाहिए तो बी से करो पोस्ट मल्टीप्लाई, तो क्या आ गया A B square equal to A B. A B square A B आ गया, और ए बी की वैल्यू कितनी है ए स्क्वायर, तो ये किसके इक्वल आ गया बोलो ए स्क्वायर के इक्वल, ध्यान देना। तो ए बी स्क्वायर तो आ गया ए स्क्वायर, अब लाना है ए स्क्वायर बी, तो ए स्क्वायर बी लाने के लिए थोड़ा और सोचते हैं, ए स्क्वायर बी को लाने के लिए काम करो, इसको ए से कर दो प्री मल्टीप्लाई, तो कितना आ गया बोलो A square B equal to A square, ये लो हो गया कार्यक्रम। ए बी स्क्वायर भी ए स्क्वायर है और ए स्क्वायर बी भी आपका ए स्क्वायर है, तो हो गया ना A B square equal to A square B. तो ये भी अपना स्टेटमेंट क्या है ट्रू, तो इसका फिल करना answer both A and B, दोनों स्टेटमेंट ट्रू है, तो इसका थर्ड ऑप्शन फिल करोगे। How many terms are there in the expansion of this part, ये बाइनोमियल एक्सपेंशन के मैंने तो बताओ इन दोनों के मल्टीप्लाई में नंबर ऑफ टर्म्स क्या होंगी, तो केयरफुली देखो इन दोनों की पावर सेम है तो अपन इनके बेस को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो बेस कौन है a plus b into a minus b, तो कितना आ गया one minus four upon x square की पावर नाइन। तो बाइनोमियल एक्सपेंशन है, तो इस बाइनोमियल एक्सपेंशन में नंबर ऑफ टर्म्स का फॉर्मूला क्या होता है एन प्लस वन, तो टोटल टर्म क्या होंगी इसमें टेन, तो इसका सेकंड ऑप्शन आप फिल करोगे। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या है, consider the following statements in respect of the expansion of x plus y की पावर टेन। ये जो x plus y की पावर टेन का एक्सपेंशन, इसमें टू स्टेटमेंट गिवन है। Among all the coefficient of the term, the coefficient of the sixth term has the highest value. तो ये आपको पता होना चाहिए x y की पावर n में middle term has the greatest coefficient, जो मिडिल टर्म है उसका कोफिशिएंट क्या होगा ग्रेटेस्ट। तो ये पता होना चाहिए कि n अगर इवन है तो नंबर ऑफ टर्म्स आपकी ऑड होंगी, क्योंकि ten plus one is eleven, और नंबर ऑफ टर्म्स अगर ऑड है तो then expansion has only one middle term और हैज दी ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट। तो मिडिल टर्म क्या लगते हैं t n by two plus one, अगर n आपका इवन है तो ten by two five T six, मतलब जो इसकी टी सिक्स टर्म है हैज दी ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट, तो यस सर ये स्टेटमेंट आपका ट्रू है। Again The coefficient of the third term is equal to the ninth term. तो चलो टी थ्री टर्म का जो कोफिशिएंट है वो कितना होगा, कोफिशिएंट का मतलब आ गया टेन सी टू, और बेटा टी नाइन का कोफिशिएंट is ten C eight. तो यस सर, ये दोनों वैल्यू क्या इक्वल, क्यों? क्योंकि ये अपन एक फॉर्मूला जानते हैं, remember this, N C X को लिख सकते हैं N C N minus X, N C X equal to N C this minus this. तो yes sir, ten C eight को लिख सकते हैं अगेन टेन सी टू, तो दोनों का कोफिशिएंट क्या सेम है, तो ये भी स्टेटमेंट आपका ट्रू है, तो आपको फिल करना है both A and B, third option. Thirteen question क्या है, ध्यान रखें ये बाइनोमियल जो एनसीआर नोटेशन को रिप्रेजेंट करने का मेथड है। पहले यही समझो आप, आप एनसीआर को लिख सकते हो सी के ब्रैकेट में एन कॉमा, ये नोटेशन है इसको लिखने का, लिखना चाहिए इसको कि where this part is this part, but कोई नहीं। तो ये क्या आ गया, ये आ गया three N C two N equal to three N C two N minus seven. तो बताओ दिस पार्ट की वैल्यू क्या होगी। तो ये भी एक यूजफुल प्रॉपर्टी है, रिमेंबर this. कहीं लिखा हो N C X equal to N C Y, ये एक बाइनोमियल एक्स इक्वेशन है, तो उसके दो आंसर होते हैं। एन सी एक्स अगर एन सी वाई की इक्वल है, इसका मीनिंग या तो एक्स इक्वल टू वाई होना चाहिए और जो प्रीफिक्स हैं सफिक्स, इन दोनों का सम क्या होना चाहिए एन के इक्वल। इसको भी अपन ड्राइव कर सकते हैं। तो जब इन दोनों को इक्वल करोगे तो, तो फॉल्स है, क्योंकि टू एन तो कैंसिल आउट, तो zero equal to minus seven. तो क्या होगा, इन दोनों का सम थ्री एन करना है, तो दोनों का सम क्या आ गया four N minus seven equal to three N, तो then we will get N equal to seven. Yes sir, तो एन आपका सेवन आ गया। तो अब इसकी वैल्यू पूछी गई है, तो सी कितना आ गया सेवन कॉमा टू, तो सी सेवन कॉमा टू का मतलब सेवन सी टू, तो सेवन सी टू की वैल्यू क्या होगी सेवन सिक्स बाई टू, तो ट्वेंटी वन। तो इसका फोर्थ ऑप्शन आपको फिल करना है। तो फॉर्मूले सारे याद रखें, यूजफुल हैं। ये भी इसी, इसी टाइप का क्वेश्चन है, what is the value of this part. तो चलो इसको अपन एनसीआर की फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करते हैं। तो सी फिफ्टी वन ट्वेंटी वन का मीनिंग क्या है, fifty one C twenty one minus fifty one C twenty two plus fifty one C twenty three minus, ऐसे चलते जाओगे। सेकेंड लास्ट टर्म है fifty one C twenty nine और this is minus fifty one C thirty. ये टोटल है टेन टर्म, ट्वेंटी वन से लेके थर्टी तक टेन टर्म्स है, और करस्पॉन्डिंग टर्म क्या one by one plus positive minus. तो देखो एक बात समझो, ये जो लास्ट में इसमें आप अप्लाई करो N C R is replace by N C N minus R, तो कितना जाएगा fifty one C twenty nine, sorry twenty one. Similarly ये क्या होगा Fifty one C twenty two. तो देखो ये जो लास्ट टर्म है ये फर्स्ट टर्म के इक्विवेलेंट है, तो कैंसिल आउट, क्योंकि फर्स्ट पॉजिटिव है लास्ट नेगेटिव है। सेकंड टर्म क्या है फिफ्टी वन सी ट्वेंटी टू और सेकंड लास्ट टर्म क्या है fifty one C twenty two plus के साथ, तो ये भी कैंसिल आउट, मतलब फर्स्ट टर्म लास्ट से कैंसिल, सेकंड सेकंड लास्ट से, थर्ड थर्ड लास्ट स्टेप टू सो, तो सारी टर्म कैंसिल आउट होकर क्या आंसर देगा बोलो जीरो। अब आप देखो किसके इक्विवेलेंट है, इसकी तो कुछ वैल्यू होगी, इसकी भी कुछ वैल्यू होगी, इसको देखो, इसको लिख सकते हैं फिफ्टी वन सी फिफ्टी वन और ये कितना है फिफ्टी वन सी जीरो। तो आपको पता होगा एन सी एन की वैल्यू हमेशा वन होती है और एन सी जीरो की वैल्यू हमेशा वन होती है, तो ये जीरो आंसर है। तो उसका थर्ड ऑप्शन आपको फिल करना है। अगला क्वेश्चन क्या है, <coughs> sorry, how many odd number between 300 to 400 are there in which none of digits is repeated. आपको 300 से 400 के बिटवीन नंबर्स बताने हैं, जो नंबर कैसे ऑड होंगे और किसी भी डिजिट का रिपीटेशन नहीं करना। तो चलो ये एक थ्री डिजिट का नंबर फॉलो करना है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। तो आपने थ्री डिजिट का बॉक्स बनाया। अब आप बताओ जो नंबर आपका थ्री, थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड के बिटवीन है, तो इधर तो हमेशा थ्री होगा ना, तो इधर तो थ्री फिल कर दो, हटाओ, तो फोर आ नहीं सकता, थ्री आ सकता ओनली। थ्री आने के बाद इधर आपको और डिजिट फिल करनी है, क्योंकि क्वेश्चन बोला है ऑड नंबर, तो ऑड डिजिट कौन सी होंगी one three five seven nine, but three already fill कर चुके हो, रिपीटेशन नॉट अलाउड, तो इधर या तो वन फिल कर सकते हो या फाइव या सेवन या नाइन, ठीक है। तो इसको फिल करने का तो एक ही ऑप्शन है, थ्री फिल कर दो। इसको फिल करने के फोर ऑप्शन है, और देखो एक चला गया और एक इधर से चला गया, भाई एक डिजिट इधर जा चुकी है, एक डिजिट इधर, तो टू डिजिट तो आप ऑलरेडी फिल कर चुके हो, तो बची कितनी डिजिट, एट डिजिट। तो आप रिमेनिंग सेकंड प्लेस को फिल कर सकते हो एट ऑप्शन से, तो eight into four is thirty two, तो देन इसका फर्स्ट ऑप्शन आपको फिल करना है। सिक्सटीन क्वेश्चन क्या है, how many permutations are there of the letters of the word tiger in which vowel should not occupy even position. तो देखो ये टाइगर वर्ड्स में टोटल फाइव लेटर है, फाइव पोजीशन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ और फिफ्थ, ये सेकंड पोजीशन है फोर्थ। तो इन पे आपको वोवल्स को फिल नहीं करना। तो वोवल्स कौन कौन से हैं, एक तो आई और एक ई है। तो सबसे पहले काम करो ना, इन टू वोवल्स को फिल करोगे ऑड प्लेसेज पे, तो ऑड प्लेसेज कितनी है, तीन, लेकिन फिल कितने करने, टू वोवल्स। तो एक काम करो पहले थ्री ऑड प्लेसेज में से टू ऑड प्लेसेज का क्या करो सिलेक्शन, और सेलेक्टेड टू प्लेसेज पे टू नंबर को फिल करने के तरीके क्या होंगे, फैक्टोरियल टू, यस सर।
तो आपने इन दोनों पे, कोई भी दो हो सकती है वो, चलो इन दोनों पे आपने दो वॉवल्स फिल किए और रिमेनिंग थ्री कॉन्सोनेंट को रिमेनिंग थ्री पोजीशन पे फिल करने के ऑप्शन क्या होंगे, फैक्टोरियल थ्री, थ्री का फैक्टोरियल सिक्स, ट्वेल्व और टू, थ्री, सॉरी ये कितना है, थ्री सी टू की वैल्यू थ्री होगी, ये टू होगी और ये सिक्स, तो कितना आंसर आ गया six into six thirty six. इसका सेकंड ऑप्शन आपको फिल करना है। उसके बाद देखो सेवनटीन क्वेश्चन क्या है, alpha and beta are roots of the equation, alpha beta इसके रूट हैं and alpha cube beta cube are roots of the equation this part, then m plus n. तो देखो ऐसे करो, अल्फा क्यूब बीटा क्यूब आपके सेकंड इक्वेशन के रूट है, तो पहले लिखो सम ऑफ रूट, तो कितना आ गया alpha cube plus beta cube equal to minus के एम। अब देखो एम और एन, एम प्लस एन का सम चाहिए और आंसर लाना है पी क्यू की टर्म में, इसका मतलब अल्फा बीटा को एलिमिनेट करना है। तो देखो आप A cube plus B cube को क्या लिख सकते हो, ए प्लस बी, अगले ब्रैकेट में ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस के three A B, yes sir, equal to minus के एम। तो देखो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, सम ऑफ रूट, तो ये माइनस पी आ गया, तो माइनस पी ब्रैकेट में माइनस पी का square plus P minus three, alpha beta की वैल्यू क्या होगी क्यू, ये लो भाई ये आ गया माइनस के एम, माइनस से माइनस माइनस प्लस, तो ये क्या रह गया P Q minus three P Q equal to plus के एम। ये लो ये एम की वैल्यू आ चुकी है पी और क्यू की टर्म में। सिमिलरली एन का मीनिंग क्या है, एन का मीनिंग इससे मिलेगा आपको, सॉरी इससे, क्योंकि इसके रूट है अल्फा क्यूब बीटा क्यूब, तो लिख सकते हैं अपन alpha cube beta cube, product of root कितना आ गया एन, और अल्फा बीटा का प्रोडक्ट कितना है क्यू, तो अल्टीमेटली एन इक्वल टू आ गया क्यू का क्यूब। आपको पूछा है बताए एम प्लस एन, तो एम प्लस एन में जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना जाएगा पी क्यूब प्लस क्यू का क्यूब माइनस के थ्री पी क्यूब, तो देन इसका फोर्थ ऑप्शन आपको फिल करना है। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या देखो, alpha and beta are roots of the this equation, alpha beta इस क्वाड्रेटिक के रूट है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल लिखो sum of root and product root, बाकी काम बाद में। तो सम ऑफ रूट तो कितना आ गया अल्फा प्लस बीटा, एक्स का कोएफिशिएंट कितना है A plus B minus plus, और प्रोडक्ट रूट आ गया ए बी माइनस सी। अब लिखना क्या है, what is the quadratic equation whose roots are A and B. तो आप बताओ किसी क्वाड्रेटिक के रूट ए बी है, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या लिखते हैं अपन, x square minus sum of root, तो A plus B into x plus product of root A B equal to zero. अब जो ऑप्शंस गिवन है वो आपको अल्फा बीटा और सी की टर्म में गिवन है, इसका मीनिंग आपको ए प्लस बी और ए बी की वैल्यू को पुट करना है अल्फा बीटा और सी की टर्म में। तो देखो ए प्लस बी तो कितना अल्फा प्लस बीटा, तो ये कितना आ गया x square minus Alpha plus beta into x plus A B की वैल्यू कितनी है इसमें, अल्फा बीटा माइनस के सी इक्वल टू जीरो इसका आंसर है। तो x square minus alpha x minus beta x plus alpha beta, तो इसका आपको सेकंड ऑप्शन फिल करना है। Question number 19 is equation this part has equal roots. इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स आपके इक्वल हैं, then which of the following is correct. तो काम करो, किसी भी क्वाड्रेटिक के रूट अगर इक्वल है तो आप डी जीरो कर दो। डी का मीनिंग क्या होगा, b square minus four A C, और बी का मीनिंग एक्स का कोएफिशिएंट कितना है इसमें, माइनस तो हटा दो क्योंकि स्क्वायर करना है। A plus B plus C का square minus four, constant term कितनी है, B C plus C equal to zero. चलो इसको सॉल्व करते हैं तो देखो कितना आ गया, A square plus B square plus C square. देखो ये प्लस के टू ए बी, हाँ इधर तो है नहीं टू ए बी, तो प्लस के टू ए बी लिख दो। चलो उसके बाद plus two B C minus four B C, तो माइनस के टू बी सी और सिमिलरली माइनस के टू सी आ गया। अब देखो यही केयरफुली देखना है कि इसका करें क्या, तो देखो किसका फॉर्मूला बन सकता है, बी सी नेगेटिव आ रहा है और सी ए नेगेटिव आ रहा है, तो एक बार लिखते हैं अपन फिर समझते हैं। इसी को स्क्वायर करके देख लो ना, A square B square C square minus, हाँ हो गया ना, ये लो ये आ गया A plus B minus C का ऑल स्क्वायर बन गया बेटा। बस ये इसमें एक क्रिटिकल स्टेप है, A square B square C square plus two A B minus two B C minus two A C, तो होल स्क्वायर का सम जीरो का वो ये जीरो, तो देन आंसर क्या फिल करना है, A plus B minus C zero, तो इसका थर्ड ऑप्शन फिल करोगे। ट्वेंटी क्वेश्चन देखो, let alpha and beta are roots of the equation of this part, alpha square minus beta square आपको सिक्सटीन गिवन है, तो बताओ वैल्यू ऑफ क्यू, तो करते हैं चलो। Alpha square minus beta square का मीनिंग क्या होगा, alpha minus beta into alpha plus beta equal to sixteen, और अल्फा प्लस बीटा कितना है एट, तो कट पिट के टू आ गया, तो अल्टीमेटली क्या आ गया, डिफरेंस ऑफ रूट आपके पास टू आ गया। अब सीधी सी बात है, इसको रिमेंबर दिस, रूट्स के डिफरेंस का फॉर्मूला क्या लगते हैं, mod D upon root D upon mod, ये लो तो कितना जाएगा, मॉड ये दो वन हटाओ, तो रूट का मतलब B square, B square is sixty four minus four A C equal to two, जब फोर कॉमन लोगे तो बाहर टू आ गया, तो क्या रहेगा टू रूट सोलह minus Q equal to two, two से टू कैंसिल, तो सॉल्व करने पे क्या जाएगा क्यू इक्वल टू फिफ्टीन, तो देन इसका फिफ्टीन मतलब फोर्थ ऑप्शन आपको फिल करना। हाँ अगला क्वेश्चन क्या है, what is the maximum value of n such that five की पावर एन डिवाइड्स थर्टी का फैक्टोरियल प्लस थर्टी फाइव का फैक्टोरियल। तो एक बात को सोचो, कोई भी नंबर, ये एक नंबर गिवन है लेट, इसको एन लेट करते हैं, थर्टी का फैक्टोरियल प्लस थर्टी फाइव का फैक्टर का सम आपका क्या चाहिए, फाइव से डिविजिबल। तो इसका मीनिंग क्या है कि जितनी बार थर्टी के फैक्टोरियल और थर्टी फाइव के फैक्टोरियल में क्या कॉमन होगा, फाइव। जितनी बार फाइव कॉमन होगा उतना ही फाइव की पावर एन से क्या होगा, डिविजिबल। तो ये रिमेंबर दिस, आप खुद सोचो इन दोनों में फाइव की पावर समथिंग कॉमन लेनी है, तो सिंपल सी बात है, ये थर्टी है, ये थर्टी फाइव है, तो लेस पावर किसमें होगी, फाइव की पावर थर्टी के फैक्टोरियल में। तो आप अल्टीमेटली क्या करो, जो थर्टी का फैक्टोरियल इसमें फाइव की पावर चेक करो, जितनी फाइव की पावर होंगी उससे ज्यादा होंगी तो कॉमन ये वाली होंगी, और जितनी कॉमन होंगी उतने ही फैक्टर से क्या होगा, डिवाइड होगा। और ये रिमेंबर दिस, जब भी किसी नंबर के फैक्टोरियल में आपको किसी नंबर का क्या चाहिए एक्सपोनेंट, तो उसका मेथड क्या है, एन अपॉन पी का मतलब किसका एक्सपोनेंट चाहिए, prime number, N upon P का स्टेप, अगला एन अपॉन पी स्क्वायर का step plus N upon P cube का स्टेप। कब तक जाना है, जब तक इसकी वैल्यू वन से छोटी ना बन जाए, क्योंकि वन का लेस नंबर का स्टेप जीरो बन जाता है। तो देखो पी तो फाइव है इसमें, क्योंकि फाइव का चाहिए और नंबर कितना है थर्टी, तो थर्टी अपॉन फाइव सिक्स आ गया। उसके बाद थर्टी अपॉन पच्चीस एक आ जाएगा क्योंकि वन पॉइंट समथिंग का, और अगला क्या जाएगा जीरो, मतलब इन दोनों में मिनिमम फाइव की पावर सेवन कॉमन होगा, तो एन की मैक्सिमम वैल्यू सेवन हो सकती है। फाइव की पावर एन, सॉरी फाइव की पावर सेवन क्या होगा, मैक्सिमम कॉमन, तो एन की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, सेवन हो सकती है। तो थर्ड ऑप्शन आपको इसका फिल करना है। अगला क्वेश्चन देखो, what is the value of this part. ये देखो आपको एक सिंपल सा एक्सप्रेशन गिवन है, इसकी वैल्यू चाहिए, तो देखो कैसे करेंगे। ये देखो कौन है, वन इंटू टू, टू का फैक्टोरियल, ये थ्री का, ये फोर का, ये फाइव का और ये लास्ट में नाइन का फैक्टोरियल। तो लिख देते हैं इसको, ये क्वेश्चन है टू इंटू फैक्टोरियल टू, अगला three into factorial three, next four into factorial four, और ऐसे चलोगे तो सेकेंड लास्ट क्या होगा, एट इंटू एट का फैक्टोरियल और लास्ट is nine into nine का फैक्टोरियल प्लस के टू। तो देखो इसको बहुत सिंपल वे में ऐसे करो, जब भी समेशन को सॉल्व करना है तो आप ट्राई करोगे उसको ईच टर्म को टू पार्टों में ब्रेक करो, वो भी सब्ट्रैक्शन की फॉर्मेट में। तो एक ऐसे लिखो ना उसको, ये टू है, टू को लिख सकते हैं three minus one into factorial two, क्या लिख सकते हैं, three minus one into factorial two. उसके बाद थ्री को क्या ले सकते हैं, four minus one into factorial three. नहीं, अपन को तो फैक्टोरियल थ्री का रोल चाहिए, चलो इसको दूसरे मेथड से करते हैं। इसको सिग्मा की नोटिस में लिखो, sigma r equal to one से nine r factorial r plus के टू, ये आ गया ना। और अब इसको सिंप्लीफाई करने का मेथड क्या, बहुत शॉर्टकट सा मेथड है। इसको लिखो sigma r equal to one से nine अपन इसको लिख देते हैं आर को r plus one minus one into factorial r. क्यों? क्योंकि जब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये तो क्या बन गया, आर प्लस वन का फैक्टोरियल माइनस फैक्टोरियल आर, मतलब अल्टीमेटली आपका क्वेश्चन कितना आ गया, सिग्मा आर प्लस वन का फैक्टोरियल माइनस फैक्टोरियल आर और प्लस टू तो कर देना सेपरेट। तो इससे क्या होगा, करस्पॉन्डिंग टर्म क्या होंगी, कैंसिल आउट। तो देखो जब आर को वन लोगे तो क्या आ गया, टू का फैक्टोरियल माइनस वन का फैक्टोरियल प्लस टू लोगे तो थ्री का फैक्टोरियल माइनस टू का फैक्टोरियल, ऐसे ही फोर लोगे, थ्री लोगे तो फोर का फैक्टोरियल माइनस थ्री का फैक्टोरियल, और ऐसे चलती रहेगी प्रोग्रामिंग। और नाइन लेने में जाएगा टेन का फैक्टोरियल माइनस नाइन का फैक्टोरियल। तो देखो केयरफुली, टू इससे कैंसिल, टू के बाद थ्री दिस पार्ट से कैंसिल, कट पिट के स्टार्टिंग में तो क्या बचा वन का फैक्टोरियल, और इधर क्या बचेगा टेन का फैक्टोरियल। तो ये आ गया टेन का फैक्टोरियल। आर को कहाँ से स्टार्ट करना अपन को, एक मिनट कहाँ चलेगा क्वेश्चन, सॉरी इसमें गलती कर दी, आर को टू से स्टार्ट करोगे क्योंकि मिनिमम टू चाहिए ना, तो आर को जब टू से स्टार्ट करोगे तो ये थ्री से स्टार्ट होगी कहानी, सॉरी, तो थ्री से स्टार्ट होगी तो क्या बचेगा माइनस टू का फैक्टोरियल। तो ये आ गया टेन का फैक्टोरियल माइनस टू का फैक्टोरियल और प्लस के टू, तो प्लस टू से कैंसिल आउट, तो अल्टीमेटली इसका क्या आंसर जाएगा टेन का फैक्टोरियल। तो सेकंड ऑप्शन आपको इसका फिल करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक सेट गिवन है एक, इसको थोड़ा केयरफुली देखें, इस सेट में बेटा एक ही एलिमेंट है, इसको ऐसे लिखा गया करली ब्रैकेट के अंदर एक एलिमेंट मान लिया जिसमें कौन है वन टू थ्री, ध्यान रखें ये एक सिंगल एलिमेंट है। तो इसने पूछा है number of element of power set of A, तो क्या फॉर्मूला होता है टू की पावर एन, तो नंबर ऑफ एलिमेंट वन है तो उसका टू की power one is two answer fill करना है। स्टूडेंट क्या करते हैं जल्दीबाजी में, इसका सेकंड ऑप्शन है, इसमें तीन एलिमेंट है वन टू थ्री, तो टू की पावर थ्री एट आंसर फिल कर देते हैं, और वो ऑप्शन में गिवन भी है, ठीक है, तो ध्यान रखें इस बात का। तो अभी तो इसका सेकंड ऑप्शन होगा। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन क्या है, ABC are in GP, ABC positive है, then which of the following are correct. आपको तीन स्टेटमेंट गिवन है और ये आप सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर एबीसी जी, जीपी में है तो जीपी के नंबर का आप स्क्वायर करो, रेसिप्रोकल करो या रूट लो, कुछ भी लो, वो नंबर हमेशा जीपी में होते हैं। आप सिंपल सा एग्जांपल देख लो, जैसे वन फोर और नाइन है, ये नंबर जीपी में है। अगर आपने इसकी स्क्वायरिंग की तो वन सिक्सटीन एट्टी वन, ये भी किसमें होंगे बोलो, जीपी में। भाई स्क्वायरिंग की तो क्या गया वन सोलह और नौ, तो ये भी जीपी में नंबर है। आफ्टर दैट Sorry A square B square C square are in GP, yes sir. A B C अगर जीपी में तो बताओ, हाँ A square B square C square GP में होंगे या नहीं। तो एक बार दोबारा एग्जाम्पल सही लेट करो, गलती तो अपन उसमें कर दी ना, one four two one two four लेना, सॉरी है ना, हाँ तो वन टू फोर आपके जीपी में है, ठीक है, अब तो हो जाएगा सॉल्व। इनका स्क्वायर करने पे क्या आ गया वन फोर सिक्सटीन, ये भी जीपी में है, इनका रूट लोगे तो क्या आ गया वन रूट टू टू, ये भी जीपी में है, और इनका रेसिप्रोकल भी किसमें होगा जीपी में। ये ध्यान रखें, अगर ए बी सी जीपी में तो उनका स्क्वायर करो, क्यूब करो, रूट लो या रेसिप्रोकल करो, all sequence are also in GP, तो इसके all three statement are correct. तो देन इसका फोर्थ ऑप्शन आपको फिल करना है। उसके बाद देखो ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, आपको बोला गया कि A plus B upon two comma B और B plus C upon two are in H P, then which of the following is correct. A B C are in A P, A B C are in G P, this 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 are in G P and this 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 are in A P. तो चलो इसको तरीके से करना पड़ेगा। तो अगर ये नंबर ए जी पी में, ये पहले सिंपल सा क्वेश्चन सुन लो, तीन नंबर मान ली रफली A B C are in H P, अगर ये तीन नंबर एच पी में तो अपन कंडीशन क्या लगते हैं, two upon B equal to one upon A plus one upon C, remember this, but तो कर देते हैं। तो बी का मतलब मिडिल टर्म कौन है इसमें बी, तो क्या आ गया, ये आ गया two upon B equal to one upon A का meaning A plus B by two है तो ऊपर टू चला जाएगा, plus two upon B plus C, ठीक है। इतना करने के बाद टू तो कैंसिल आउट हो गया, इसका ले लो एलसीएम, तो एलसीएम लोगे तो क्या आ गया वन अपॉन बी, ये इससे मल्टीप्लाई होगा क्या आ गया A plus two B plus C upon in LCM का मल्टीप्लाई, तो ये भी मल्टीप्लाई कर दो, A B plus A C plus B square plus B C. इसको अगेन क्या करो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये तो मल्टीप्लाई होगा वन से, तो कितना रह गया A B plus A C B square plus B C equal to, इसको बी से मल्टीप्लाई करो तो कितना आ गया A B plus two B square plus B of C. तो देखो बेटा बी सी से बी सी कैंसिल हो गया, ए बी से ए सी कैंसिल, तो बचा कौन बी स्क्वायर और बी स्क्वायर, राइट में आ गया B square equal to A of C, yes sir. तो B square equal to A C का मतलब A B C are in G P, तो देन इसका सेकंड ऑप्शन आपको फिल करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the value of cot square 15 degree plus tan square 15 degree. तो एक काम करो, या तो दोनों की वैल्यू याद करें, ये रिमेंबर दिस बहुत यूजफुल पार्ट है, पढ़ाते भी हैं इसको। टेन पंद्रह डिग्री की वैल्यू होती है बेटा कितनी, टू माइनस के रूट थ्री, यस सर। और कॉट फिफ्टीन की वैल्यू होती है प्लस आ जाता है इसमें टू प्लस रूट थ्री। अब दोनों को करना क्या है, स्क्वायर करके ऐड ही तो करना है। तो चलो फर्स्ट की स्क्वायर क्या होगी, चार तीन सात माइनस चार रूट तीन, और इसकी स्क्वायरिंग सेवन प्लस फोर रूट तीन, ये लो। तो जैसे ही दोनों को ऐड करोगे तो ये कैंसिल होकर क्या आंसर आ गया फोर्टीन। सेकंड ऑप्शन फिल करो।
अगला क्वेश्चन क्या है, in a triangle ABC sine A minus cos B minus cos C zero, what is the angle of B. तो चलो देखते हैं, इसको लिख सकते हैं अपन। ये आ गया sine A equal to cos B plus cos C. इस रिलेशन को सोल्व करके बताना एंगल बी क्या होगा। तो चलो देखते हैं कुछ सिंपल बेनिफिट क्या हो सकता है। ये काम करो, cos C plus cos D का फॉर्मूला अप्लाई करो तो कितना जाएगा, two cos B plus C by two into cos of B minus C by two. और सुनो, आप बी प्लस सी को क्या लिख सकते हो, पाई माइनस ए, और बाई टू करने पे क्या गया, cos pi by two minus A by two sine A by two. तो अल्टीमेटली आ गया two sine A by two cos of B minus C by two. Yes sir. और इधर साइन ए को लिख दो हाफ एंगल में, साइन ए को हाफ एंगल में क्या लिख सकते हैं, two sine A by two cos of A by two. तो देखो two sine A by two तो कॉमन ले लो, जैसे ही कॉमन लोगे तो sine A by two zero, कभी साइन की वैल्यू जीरो ले नहीं सकते क्योंकि एबीसी ट्रायंगल के एंगल है, तो ये तो सीधा कैंसिल आउट हो गया। तो क्या आ गया cos equal to this part, तो अल्टीमेटली इससे जाएगा A by two equal to B minus C by two, two से टू कैंसिल हो गया तो बी इक्वल टू क्या आ गया ए प्लस सी, और बेटा ए प्लस सी का मीनिंग पाई माइनस बी, तो बी इक्वल टू कितना जाएगा पाई बाई टू, मतलब 90 डिग्री। तो इसका फोर्थ ऑप्शन आपको फिल करना है। ठीक है, एक सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, alpha plus beta pi by four given है एंड टू टेन अल्फा की वैल्यू वन गिवन है, then what is the value of tan two beta. तो एक काम करते हैं, टेन टू बीटा की वैल्यू चाहिए और टू टेन अल्फा गिवन है, तो चलो बीटा की वैल्यू पुट कर दो ये pi by four minus alpha, तो ये आ गया tan two, this is pi by four minus के बीटा, सॉरी अल्फा, टू से मल्टीप्लाई करने पे क्या बन गया tan pi by two minus two alpha, और बेटा tan pi by two minus two alpha is cot two alpha, मतलब आपको अल्टीमेटली कोट टू अल्फा की वैल्यू चाहिए। तो एक काम करते हैं अपन, आपको टेन अल्फा कितना गिवन है, हाफ टेन अल्फा गिवन है, तो सबसे पहले एक काम करो आप टेन टू अल्फा चेक करो उसका रेसिप्रोकल। तो टेन टू अल्फा का फॉर्मूला, टेन टू थीटा का फॉर्मूला क्या पढ़ा अपन ने, two tan theta upon one minus के tan square theta. Yes sir. तो टू टेन अल्फा की वैल्यू तो वन है, तो one upon this is one by four, one by two का स्क्वायर, तो कितना आ गया सोल्व करने पे फोर बाई थ्री। तो tan two alpha four by three है, तो कोट टू अल्फा क्या हो जाएगा थ्री बाई फोर। तो देन इसका थर्ड ऑप्शन आपको फिल करना है।
उसके बाद देखो अगला क्वेश्चन क्या है, इफ ये रिलेशन के मैंने आपको tan 45 degree plus theta equal to 1 plus sine 2 theta, theta minus five by four से प्लस फाइव फोर है, then what is the value of cos 2 theta. तो चलो जो गिवन रिलेशन है इसको थोड़ा सोल्व कर देते हैं। इसमें तो अप्लाई करो टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला, तो क्या आएगा टेन ए प्लस बी का formula tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. तो tan forty five one plus tan theta upon one minus tan theta equal to one plus sine two theta का फॉर्मूला क्या होगा, two tan theta upon again one plus tan square theta. इसको एलसीएम ले लो तो ये आ गया one plus tan theta upon one minus tan theta. इससे मल्टीप्लाई करने पे क्या आ गया, ये आ गया one plus tan square theta plus two tan theta. ये फॉर्मूला बन गया बेटा वन प्लस टेन थीटा का whole square upon one plus tan square theta. अब देखो इसमें मेन पार्ट क्या है, जब आप एक one plus tan theta common लोगे तो one plus tan theta zero, तो टेन थीटा माइनस वन, लेकिन टेन थीटा को माइनस में ले नहीं सकते क्योंकि थीटा को माइनस पाई फोर से प्लस पाई फोर के बीच में लेना है। तो then आप क्या कर सकते हो, एक फैक्टर तो सीधा कैंसिल आउट कर दो। तो जब एक फैक्टर को कैंसिल आउट करोगे तो रिमेनिंग पार्ट क्या आ गया, one upon one plus tan theta equal to one plus tan theta upon one plus tan square theta. ये सॉरी माइनस है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो क्या रहेगा question, one plus tan square theta equal to one minus के टेन स्क्वायर थीटा। सही है शायद है, क्यों ये तो one plus A plus B into A minus B ठीक होगा, वन से वन कैंसिल तो टेन थीटा जीरो आ गया, तो थीटा कितना जाएगा जीरो डिग्री, और जीरो आ गया तो कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो इसका थर्ड ऑप्शन आपको फिल करना है। थर्टी क्वेश्चन क्या देखो, पढ़ो, साइन टू थीटा तो गिवन है कॉस थ्री थीटा के equal, where theta is the acute angle, what is the value of one plus four sine theta given that sine अठारह डिग्री, ये वैल्यू गिवन है क्योंकि बच्चों को याद नहीं होती और क्या है। तो बताओ one plus four sine theta की वैल्यू क्या होगी। तो एक काम करें, पहले आपको साइन थीटा की वैल्यू चाहिए इस इक्वेशन से, तो आप कॉस थीटा का फॉर्मूला अप्लाई कर दो साइन कॉस थीटा में, तो कितना जाएगा ये आ गया sine two theta equal to क्या लिखें four cos cube theta minus three cos theta, और इसके बाद साइन टू थीटा का formula two sine theta cos theta equal to four C cube minus three C. तो देखो एक सी तो कॉमन आके कैंसिल, क्योंकि सी को जीरो लोगे तो कॉस जीरो कब होगा जब थीटा पाई बाई टू, लेकिन एक्यूट एंगल बोला गया तो सी कैंसिल करने पे क्वेश्चन आ गया two S equal to four C square minus three. अब इसको साइन की वैल्यू चाहिए तो साइन में कन्वर्ट कर दो, तो क्या रहेगा question, two S equal to four, one minus sine का मतलब एस स्क्वायर माइनस थ्री, तो मल्टीप्लाई करने पे क्या गया माइनस फोर सी, तो लेफ्ट में ले आओ तो four S square plus two S four plus one तो माइनस वन जीरो। ये साइन में क्वाड्रेटिक है तो साइन थीटा की वैल्यू क्या चाहिए होगी, माइनस टू प्लस माइनस चार सोलह बीस, two root five by two by eight, two cancel कर दो तो ये कितना आ गया minus one plus root five by two, ठीक है, क्योंकि माइनस पे तो साइन की वैल्यू बाहर चली जाएगी। तो मतलब अल्टीमेटली ये जो एंगल है ना ये एक अठारह डिग्री आ गया, ये एटीन डिग्री की वैल्यू है। तो आपसे ये पूछा गया कि बताओ one plus four sine theta, तो फोर साइन थीटा आ गया रूट फाइव माइनस वन, तो वन कैंसिल होके रूट फाइव आंसर इसका फिल करना है, थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन क्या देखो, टेन थीटा कितना माइनस के पांच बटे बारह, then what is the value of sine theta, simple सा क्वेश्चन है। तो इधर देखो ये लेट आपका थीटा है, ये फाइव है, ये ट्वेल्व है और ये थर्टीन आ गया, पाइथागोरस प्लेस है। अब आप ये देखो टेन थीटा नेगेटिव गिवन है, टेन थीटा की negative which quadrant, second and fourth, तो इसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर फिल करना है। तो थीटा अगर सेकंड क्वाड्रेंट में है तो साइन की वैल्यू पॉजिटिव, तो कितना आ गया फाइव बाई थर्टीन, और थीटा अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में तो साइन थीटा नेगेटिव, तो प्लस माइनस, तो दोनों आंसर ऑप्शन हो सकते हैं, फाइव बाई थर्टीन और माइनस के फाइव बाई थर्टीन। तो देन इसका आपको थर्ड ऑप्शन क्या करना है, फिल करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, what is the value of cos की power four seven by eight plus cos की power four five pi by eight. तो देखो क्या करना है इस क्वेश्चन में, सबसे पहले एक काम करते हैं, इसको मैं लिख सकता हूँ कोस की power four pi minus pi by eight, तो कोस की power four pi pi minus theta minus cos theta, लेकिन पावर फोर है तो प्लस बन जाएगा, तो आ गया कोस की power four five by eight plus, similarly इसको लिख सकते हैं कोस की power four pi plus pi by eight, yes sir, sorry pi minus three pi by eight, तो क्या गया कोस की power four three pi by eight. अब देखो नया स्टेप क्या, ध्यान रखें थोड़ा, ये पाई बाई एट और ये थ्री पाई बाई एट, इन दोनों का सम कितना आ रहा है पाई बाई टू आ रहा है। तो अगर ये पाई बाई टू है बेटा तो उसको आप लिख सकते हो कोस, ये लिख देते फिर समझ जाओगे आप, ये लो इसको सोल्व करने पे आएगा, और cos pi by two minus theta is sine theta. तो अल्टीमेटली आपका क्वेश्चन आ गया कोस की power four pi by eight plus साइन की पावर फोर पाई बाई एट। और ये अपन को पता होगा साइन की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा को डायरेक्ट के लिखते हैं वन माइनस के two sine square theta cos square theta, तो sine pi by eight cos square pi by eight. Yes sir. इतना आने के बाद क्या करोगे, वन माइनस टू, दोनों पे पावर एक साथ लगा दो तो क्या बन गए, sine pi by eight cos pi by eight, दो से गुणा दो से मल्टीप्लाई, तो दो का स्क्वायर नीचे तो बाहर चार आ गया तो वन बाई टू आ गया, और ये क्या बन गया साइन टू थीटा का मतलब sine pi by four, one by four मतलब वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर, तो one minus one by four, तो देन इसका आंसर जाएगा three by four, second option इसका करेक्ट होगा। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। उसके बाद देखो what is sine square pi by four plus theta minus sine square pi by four minus eight. देखो एक तो ऑप्शन क्या है कि स्क्वायर करके साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला, और बेटर ऑप्शन है रिमेंबर दिस, जब भी कहीं लिखा हो ये फॉर्मूला याद करें, sine square A minus sine square B का फॉर्मूला क्या होगा, sine A plus B into sine A minus B. तो जब आप इन दोनों का प्लस करोगे तो क्या आ गया साइन दिस प्लस दिस, तो जोड़ने पे तो क्या आ गया पाई बाई टू, और जब माइनस करोगे तो माइनस करने पे क्या जाएगा sine square A minus sine square B is sine A plus B, तो प्लस करने पे तो आ गया pi by two into sine of A minus B, तो माइनस करने पे आ जाएगा टू थीटा, ये लो तो ये वन है, तो इसका आंसर फिल करना है sine two theta, first option इसका करेक्ट होगा। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन। अगला देखो ये हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। A vertical tower stand on a horizontal plane, एक वर्टिकल टावर है ये लो हॉरिजॉन्टल प्लेन पे, and is surrounded by vertical flag staff on height H. ये एक वर्टिकल टावर है, इस पर एक फ्लैग मतलब एक झंडा लगाना है, ये लो, इसकी हाइट कैपिटल एच मान लेते हैं, इसकी हाइट बोलिए क्वेश्चन है स्मॉल एच। अब क्या बोला गया है, at a point on the plane, plane का मतलब सरफेस पे, एक सरफेस पे एक पॉइंट है P, the angle of elevation of the bottom and top of the flag staff, मतलब एक बार तो बॉटम का मतलब दिस पार्ट लेना अपन को और एक बार लेना दिस पार्ट। तो क्वेश्चन में बोला गया कि ये एंगल तो है थीटा, सॉरी ये टोटल एंगल तो है टू थीटा और ये नीचे वाला एंगल क्या है थीटा। बात समझे, मतलब अपन को ये बोला गया है कि जो अपना elevation of the top and sorry bottom and top of the flag staff, तो ये जिसका जो बॉटम है इस बॉटम के साथ तो इस पॉइंट पे एंगल कितना बोला गया थीटा, तो नीचे वाला थीटा है और टॉप के लिए एंगल टू थीटा, तो ये टू थीटा है थीटा। तो बताओ कैपिटल एच की वैल्यू क्या होगी, हाइट ऑफ द टावर। तो एक काम करो, पहले बड़े वाले ट्रायंगल में अप्लाई कर दो आप टेन टू थीटा का फॉर्मूला, तो टेन टू थीटा का फॉर्मूला क्या होगा, capital H plus small x upon इस बेस को एक्स मान लेते हैं, और एक बार नीचे वाले ट्रायंगल में लिख सकते हो tan theta equal to capital H upon small x. तो एक काम करो, इस x को एलिमिनेट करने के लिए फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड कर दो, तो ये आ गया tan two theta upon tan theta equal to h plus small x upon capital H. और टेन टू थीटा का formula one minus tan square theta, sorry two tan theta upon, तो टू से टेन थीटा कट जाएगा, two tan theta upon one minus के tan square theta. Yes sir, तो टेन थीटा कैंसिल। और इसको एक काम करो सेपरेट डिवाइड कर दो, तो एच अपॉन एच तो बना गया, सीधा आंसर मिलेगा इससे। और वन को ले आओ आप लेफ्ट में, जैसे ही वन को लेफ्ट में लेके आओगे तो क्या बन गया, ये जाएगा one plus tan square theta upon one minus tan square theta. तो ये कितना बन जाएगा, ये बन गया कॉस टू थीटा का फॉर्मूला, ये लो। तो अल्टीमेटली आ गया cos two theta equal to h upon capital H. क्या आ गया बोलो, सॉरी उल्टा बोल दिया, one plus tan square theta upon one minus tan square theta, उल्टा बोलते हैं इसको। कॉस टू थीटा का formula one minus tan square theta upon one plus, तो सेक हो जाएगा ये, सेक टू थीटा, तो क्या आ गया कैपिटल एच जाएगा एच कॉस टू थीटा। तो then इसका थर्ड ऑप्शन आपको फिल करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। The shadow of the tower becomes x meter longer when the angle of elevation of sun changing from 60 degree to theta degree. If the height of the tower is root three x meter, then which of the following is correct? क्या बोला गया क्वेश्चन में, जैसे लेट ये अपना एक सन है इस सरफेस के रिगार्डिंग, तो अभी ये किसी पॉइंट पे एक एंगल दे रखा है 60 डिग्री। फिर क्या बोला, shadow of the tower becomes x metre longer. ये एक टावर है, इस टावर की इस सन से जब लाइट पड़ेगी तो ये इसकी शेडो है। फिर बाद में शेडो को इंक्रीज किया, सिंपल सी बात है, शेडो इंक्रीज करो तो एंगल डिक्रीज करेगा, इसको थीटा बोला गया है, ठीक है। और इसको एक्स डिक्रीज किया आपने, एक्स इंक्रीज किया, इसको वाई लेट कर देते हैं, ये गिवन है क्वेश्चन में रूट थ्री एक्स। तो बताओ थीटा की वैल्यू क्या हो सकती है। तो चलो एक काम करो ना, एक बार तो इस ट्राइंगल में लगा दो टेन सिक्सटी का फॉर्मूला, तो कितना आ गया tan sixty equal to root three x upon y. Tan sixty की value root three, root three से रूट थ्री कैंसिल, तो वाई इक्वल टू क्या आ गया एक्स। अगेन ग्रेटर ट्राइंगल में लगाओ टेन थीटा का फॉर्मूला, तो टेन थीटा कितना जाएगा root three x upon x plus y, और वाई को भी एक्स लिख सकते हैं, तो अल्टीमेटली एक्स कैंसिल होकर कितना आ गया root three by two. Root three by two की वैल्यू क्या होगी वन पॉइंट समथिंग, तो इसका मतलब थीटा की वैल्यू 90 से तो बड़ी होगी, सॉरी 45 से तो बड़ी होगी, लेकिन 60 से छोटी, क्योंकि जो रूट थ्री बाई टू की वैल्यू है बेटा वो वन से तो ग्रेटर है बट रूट थ्री से लेस है ना, क्योंकि रूट थ्री बाई टू है, तो ये टेन सिक्सटी होता है और ये 45 डिग्री, तो थीटा आपका क्या होगा 45 से 60 के बिटवीन। तो थर्ड ऑप्शन आपको फिल करना है।
अगला देखो, tan inverse half plus tan inverse x by three equal to pi by four है, एक्स को जीरो से छह मानना है तो बताओ एक्स की वैल्यू क्या होगी। तो सिंपल, जब भी ध्यान दे tan inverse theta plus tan inverse sorry tan inverse x plus tan inverse y equal to pi by four given हो, तो थीटा की वैल्यू अगर माइनस पाई बाई फोर से प्लस पाई फोर है तो आप सिंपल फॉर्मूला अप्लाई कर देना, tan inverse x x plus y upon one minus x y equal to pi by four. तो कितना जाएगा वन, क्योंकि वन लोगे तो पाई बाई फोर हो जाएगा, मतलब ये आ गया ultimately one by two plus x by three equal to one minus x by six. इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो तो three plus two x equal to आ गया बेटा सिक्स माइनस एक्स, तो three x equal to three, तो एक्स इक्वल टू क्या होगा वन। वन का मतलब फर्स्ट ऑप्शन इसका फिल करना है। सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला देखो, आपको एक इनवर्स रिलेशन गिवन है, three sine inverse x plus cos inverse x is pi, then x is. ध्यान रखिए जब भी साइन इनवर्स कॉस इनवर्स हो तो आप सिंगल इनवर्स में लेके आओ। तो एक काम करो ना, कॉस इनवर्स को लिख सकते हैं pi by two minus sine inverse x. तो क्या रहेगा क्वेश्चन देखो, थ्री साइन इनवर्स और माइनस साइन इनवर्स, तो ये आ गया two sine inverse x equal to pi minus pi by two is pi by two, yes sir, two से डिवाइड करो तो साइन इनवर्स एक्स आ गया पाई बाई फोर, तो एक्स कितने जाएगा one by root two. Then इसका थर्ड ऑप्शन आपको फिल करना है। अगला क्वेश्चन देखो, if tan alpha plus tan beta equal to one minus tan alpha tan beta, then which of the following value of alpha plus beta. तो सिंपल सुनो ना यार, इसको देखो, इसको सीधा अपन में लेके चले जाओ तो क्या बन गया tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha tan beta. ये किसका फॉर्मूला बन गया टेन ए प्लस बी का, तो ये आ गया tan alpha plus beta equal to one. और बच्चों टेन अल्फा टेन की वैल्यू वन कब आती है पाई बाई फोर के मल्टीपल पे, तो आंसर पाई बाई फोर भी हो सकता है उन्हें को, थर्ड क्वाड्रेंट में फाइव पाई बाई फोर हो सकता है, ऐसे काफी सारे ऑप्शन हो सकते हैं। तो उसने बोला ना कैन बी क्या हो सकती है, तो पाई फोर आंसर फिल करना है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। हाँ तो देखो थर्टी नाइन में क्या करना है, आपको गिवन है one plus tan theta one plus tan nine theta equal to, तो बताओ टेन ऑफ टेन थीटा की वैल्यू क्या होगी। तो उसके लिए क्या करते हैं, आप इस ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करो तो कितने जाएगा one plus tan theta tan nine theta और दोनों का multiply tan theta tan nine theta equal to two, उधर वन है वन को हटाओगे तो इधर भी क्या आ गया वन। इतना आने के बाद इस पार्ट को लेके आओ, ये सीधा फॉर्मूला दिख जाएगा। तो क्या आ गया है tan theta tan nine theta equal to one minus tan theta tan of nine theta. इस कंप्लीट ब्रैकेट को उसके अपॉन में लेके जाओगे तो किसका फॉर्मूला बन गया है tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, this is tan of theta plus nine theta equal to one. तो क्या आ गया टेन ऑफ टेन थीटा की वैल्यू क्या होगी वन, तो उसका सेकंड ऑप्शन आपको फिल करना है।
उसके बाद 40 क्वेश्चन देखो, what is the value of sine 0 degree, sine 10 degree, sine 20, sine 30 और साइन 360। देखो इसको सिमेट्री से समझो, 0, 10, 20, 30, 360, ये टोटल थ्री सिक्स, सॉरी ये टोटल 36 टर्म्स है। स्टार्टिंग की जो 9 टर्म्स है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होंगी, नेक्स्ट 9 टर्म्स सेकंड क्वाड्रेंट में, नेक्स्ट 9 थर्ड में और नेक्स्ट 9 फोर्थ में। और फर्स्ट और सेकंड में तो साइन की वैल्यू पॉजिटिव होती है और थर्ड और फोर्थ में साइन की वैल्यू नेगेटिव होती है। तो आप ये समझो ना, साइन 360 को लिख सकते हैं साइन 2 पाई माइनस 0 डिग्री, तो, तो आ जाएगा साइन 0 डिग्री। तो साइन 0 से तो साइन 0 कैंसिल, क्योंकि 0 की वैल्यू 0 होती है, ठीक है। सिमिलरली इसके बिटवीन कौन होगा, साइन ये 10 साइन 350, आप साइन 350 को क्या लिख सकते हो, sine 2 pi minus 10, yes sir, और sine 2 pi minus theta minus के साइन थीटा, तो माइनस 10 डिग्री से ये कैंसिल। ऐसे ही साइन 40 को माइनस साइन 20, तो जो फर्स्ट क्वाड्रेंट की वैल्यूज है वो तो फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट से कैंसिल आउट हो जाएंगे, और सेकंड क्वाड्रेंट के एंगल है वो आपके थर्ड क्वाड्रेंट से कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो then इसकी अल्टीमेटली वैल्यू क्या आने वाली है, 0। तो इसका आपको सेकंड ऑप्शन फिल करना है बेटा।
हेलो बच्चों, सो माइसेल्फ ताराचंद, और अब हम लोग आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 41। और 41 के अंदर देखिए क्या है हमारा सॉल्यूशन। सो क्वेश्चन दिया है हमें, consider all the subsets of the set A equal to 1 2 3 4, so how many of them are the superset of the set 4। देखिए 4 के जो भी सुपरसेट्स होंगे इसका क्या मीनिंग हुआ कि उस सेट के अंदर 4 आपका प्रेजेंट होना नेसेसरी हो जाएगा। सो चलिए लिखते हैं कि ऐसे कितने सेट्स होंगे जिसमें 4 आपका प्रेजेंट होगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम 4 के साथ में सिंगल सेट्स कितने होंगे। सो 4 के साथ में 1 हो सकता है, 4 के साथ में 2 हो सकता है और 4 के साथ में 3 हो सकता है। क्लियर? तो 3 सुपरसेट्स तो ये हो जाएंगे जिसके अंदर 4 भी प्रेजेंट होगा और उसके साथ में कोई एक एक एलिमेंट्स और होंगे। इसके अलावा ऐसे एलिमेंट्स जिसके अंदर 3 सेट्स प्रेजेंट होंगे, तीन एलिमेंट्स प्रेजेंट होंगे जिसमें एक आपका 4 होगा। सो कौन कौन से होंगे देखिए, 4, इसके एक, एक काम करते हैं, इसमें अपन छोड़ देते हैं ना, जो जो नहीं होंगे एक बार 1 को छोड़ देते हैं तो पीछे आएंगे 2 एंड 3। एक बार 2 को छोड़ दीजिए, सो 4 1 एंड 3। एक बार 3 को छोड़ दीजिए बच्चों, सो कितना आ जाएगा 4 1 एंड 3। सो यहां पर हमने क्या किया, 1 को छोड़ा, यहां पर 2 को छोड़ दिया और यहां पर हमने क्या कर दिया, आ, <clears throat> अच्छा यहां पर आपके पास में 4 2 एंड 3 होगा और यहां पर 4 1 3 और एक बार अपन ने आ, क्या कर दिया, अच्छा आ, यही होंगे हमारे पास में, तो ये वाला जो होगा हमारे पास में आ, वापस रिपीट हो चुका है, ठीक है। सो 2 हमारे पास में यहाँ पे होंगे। इसके अलावा और कौन सा सुपरसेट होगा, तो एक सुपरसेट होगा जिसके अंदर हमारे पास में 1 2 3 4 सभी प्रेजेंट्स होंगे ना, 1 2 3 एंड 4 सभी प्रेजेंट्स होंगे, ठीक है। अच्छा इसके अंदर आ, कोई और सेट आ, जो पॉसिबल हो सकता है आ, वो कौन सा हो सकता है। सो देखिए 3 वाले के अंदर जैसे अपन ने एक बार आ, एक को छोड़ा, ठीक है, एक बार हमने आ, दो को छोड़ा, ऐसे अपन तीन को भी तो छोड़ सकते हैं, तो ऐसा सेट्स भी हो जाएगा जिसके अंदर फोर, वन और टू, एक सेट आपके पास में आ, ये आ सकता है। क्लियर है? हाँ, तो टोटल कितने सबसेट्स हो गए हमारे पास में, तीन देखिए यहाँ पर हो गए, आ, तीन हमारे पास में यहाँ पर हो चुके हैं और एक हमारे पास में यहाँ पर हो चुके हैं। तो टोटल सात सबसेट ऐसे हैं जिसके अंदर फोर प्रेजेंट होगा और यही होंगे आपके सामने क्या, ऐसे सुपरसेट जिसके अंदर आपके सामने फोर प्रेजेंट्स है। तो ऐसे टोटल कितने हो जाएंगे, सात हो जाएंगे बच्चों। क्लियर है? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 42 के बारे में। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर 42। 42 में आपको दे रखा है कि consider the following statements in respect of two non empty sets A and B. देखिए आपको दो यहाँ पर रिलेशंस दे रखे हैं ए और बी के अंदर और आपको बताने हैं कि इसमें से कौन सा सही होगा और कौन सा गलत होगा। देखिए सबसे पहली बात, पहला स्टेटमेंट क्या है, पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है कि अगर कोई X element A union B में नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि वो ए में भी नहीं होगा और वो बी में भी नहीं होगा। तो चलिए बात करते हैं अपन बच्चों। देखिए कोई एलिमेंट ऐसा जो ए इंटरसेक्शन बी में नहीं, ए यूनियन बी में नहीं है, मीन्स वो इस, इस रीजन में भी नहीं है, वो इसमें भी नहीं है, वो इसमें भी नहीं है और वो इसमें भी नहीं है, इन तीनों पार्ट्स में नहीं है। इसका मतलब ये हुआ, ये कह रहे हैं कि वो ना तो वो ए में होगा और ना ही वो बी में होगा। तो ये बिल्कुल सही बात है बच्चों, क्योंकि ए यूनियन बी में यहाँ के एलिमेंट्स आएंगे, ए में इन दोनों रीजन्स के आएंगे और बी में इन दोनों के रीजन्स के आएंगे। तो ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है बच्चों। अगला क्या कह रहा है, अगला सेट ये कह रहा है कि एक कोई एक ऐसा एलिमेंट जो ए इंटरसेक्शन बी में नहीं है, मीन्स जो यहां पर नहीं है, तो वो कह रहा है कि वो ए में भी नहीं होगा और बी में भी नहीं होगा। तो ऐसा तो जरूरी नहीं है बच्चों, अगर कोई एलिमेंट यहां पर नहीं है इसका मतलब वो यहां पर तो हो सकता है और यहां पर हो गया तो वो तो ए में आ चुका है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये स्टेटमेंट इन्होंने जो दे रखा है वो गलत दे रखा है। ठीक है, तो सिर्फ पहला सही है हमारा, ठीक है ना, बाकी दूसरा स्टेटमेंट जो है वो कैसा होगा, गलत होगा। क्लियर है? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 43 के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 के अंदर आपको दे रखे हैं अगेन कुछ इस टाइप से सेट्स दे रखे हैं और आपको अगेन दो रिलेशंस दे रखे हैं और आपको बताना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। देखिए पहला क्या है कि ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी बराबर है। इसका क्या मतलब हुआ बच्चों, इसका मतलब ये हुआ कि यूनियन और इंटरसेक्शन कब बराबर होगा, यूनियन और इंटरसेक्शन तब बराबर होगा जब आपके पास में ये जो सेट है दूसरा सेट बिल्कुल इसी के ऊपर क्या हो जाए बच्चों, सुपर इंपोज हो जाए। ठीक है, इसी के अंदर, इसी के ऊपर सुपर इंपोज हो जाए। इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी के अंदर एलिमेंट्स बराबर है। क्लियर है? दूसरी चीज आप इसको ऐसे देख सकते हो कि चलो फॉर एग्जांपल ऐसा वेन डायग्राम बनाए, देखो ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी बराबर है, इसका मतलब एलिमेंट सिर्फ यहीं पर प्रेजेंट है, एलिमेंट सिर्फ यहीं पर प्रेजेंट है, तभी तो ये एलिमेंट्स यूनियन में भी आ जाएंगे और ये इंटरसेक्शन में भी आ जाएंगे, क्योंकि बाहर वाले जो एलिमेंट्स होंगे वो इंटरसेक्शन में नहीं होंगे। और सारे एलिमेंट्स यहाँ प्रेजेंट है, मींस ए में भी है वो सारे एलिमेंट्स और वो सारे एलिमेंट्स बी में भी है, मींस ए और बी दोनों क्या होंगे बच्चों, बराबर होंगे। तो पहला स्टेटमेंट आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
दूसरा क्या कह रहा है, ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी बराबर फाई है, देन ए बराबर बी होगा। चलिए बात करते हैं ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी क्या होता है बच्चों, A minus B union B minus A. देखो बच्चों ए यूनियन बी और बी माइनस ए का जो आ, यूनियन है वो क्या है बच्चों आपके पास में फाई है। ये क्या कहना चाह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि यहाँ पर भी कोई एलिमेंट नहीं है और इधर भी कोई एलिमेंट नहीं है, इसमें भी कोई एलिमेंट नहीं है, इस वाले पार्ट में भी कोई एलिमेंट नहीं है, तभी तो फाई आएगा। क्यों? क्योंकि अगर एक भी एलिमेंट ए माइनस बी में आ गया अगर फॉर एग्जाम्पल, तब तो वो फाई होगा ही नहीं हमारे पास सिमेट्रिक डिफरेंस। तो यहाँ पर भी कोई एलिमेंट नहीं, उधर भी कोई एलिमेंट नहीं, that means जो बचे हुए एलिमेंट्स है वो कहां पर है, या तो इस रीजन में होंगे या बाहर वाले में होंगे। इस रीजन में होंगे तो भी कहेंगे ए बराबर बी, या नहीं होंगे मीन्स ए और बी दोनों फाई है। That means ये बात भी बच्चों सही है। अगर ए और बी का सिमेट्रिक डिफरेंस फाई है that means ए और बी दोनों कैसे होंगे बच्चों, बराबर होंगे। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 44 क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर 44 क्या कह रहा है अपने को, consider the following statements respect to the relation R in the set in natural numbers defined by this. देखो इसके बारे में आपको बताना है, आपको एक रिलेशन दिया गया है और आपको बताना है कि ये रिफ्लेक्सिव होगा, ट्रांजिटिव होगा या सिमेट्रिक होगा, कौन सा पॉसिबल होगा। तो देखो बच्चों रिफ्लेक्सिव के लिए हम क्या करते हैं, रिफ्लेक्सिव के लिए क्या करते हो, एक्स को वाई से रिप्लेस कर देते हैं और देखते हैं कि क्या संबंध मिल रहा है यहाँ से। बच्चों x square minus five x square plus four x square, y को एक्सपोर्ट कर दो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। सो that is zero बराबर जीरो, और अगर ये जीरो आ गया that means आपका जो रिलेशन होगा वो रिफ्लेक्सिव होगा। क्लियर है? सिमेट्रिक के लिए अपन क्या करते हैं, सिमेट्रिक के लिए करते हैं अपन x को y से रिप्लेसमेंट, और अगर x को y से रिप्लेसमेंट करने के बाद में अगर आपका रिलेशन चेंज नहीं होता है तो सिमेट्रिक होगा। लेकिन बच्चों यहां पर अगर x को y से रिप्लेस करोगे तो आ जाएगा y square minus five x y plus four x square, और आपने यहां पर देखा कि आपका रिलेशन तो चेंज हो गया, पहले तो सिर्फ एक्स स्क्वायर था, अब फोर एक्स स्क्वायर आ गया, that means symmetric नहीं है। और देखो बच्चों अगर आप ऑप्शंस को ध्यान से देखोगे तो पहला आ रहा है ए ओनली, that means ये सही हो सकता है, इसके चांसेस है, अभी है या नहीं चेक करते हैं। बी ओनली तो बी तो गलत है, तो ये गलत बात हो गई, तो ये सेकंड तो कभी नहीं होगा। ए एंड बी बोला, इसमें भी बी आ गया तो ये भी कभी नहीं होगा। ए बी एंड सी तीनों आ गए, इसमें भी बी आ गया तो ये भी कभी नहीं होगा, तो ये हंड्रेड परसेंट हो गया। दूसरा तीसरा चौथा ऑप्शन गलत है, इसका मतलब आपको तीसरे को चेक करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपका पहला ऑप्शन सही होगा। मीन्स अगर आप ट्रांजिटिव चेक भी करोगे तो भी वो ट्रांजिटिव नहीं आने वाला है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 45। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर 45, Consider the following statements with respect to relation R on the set A. देखो बच्चों, जब कोई रिलेशन रिफ्लेक्सिव है तो क्या उसका इनवर्स भी रिफ्लेक्सिव होगा? क्या कहना चाह रहे हैं बच्चों? देखो अगर कोई एलिमेंट ए का रिलेशन ए के साथ में, रिफ्लेक्सिव का मतलब क्या हुआ, खुद का रिलेशन खुद के साथ में होना चाहिए। अगर ऐसा है तो क्या इसको रिवर्स करोगे तो वो भी क्या होगा आपके पास में? तो बिल्कुल देखो बच्चों, अगर ये आपके पास में पहला रिफ्लेक्सिव है तो दूसरा हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्सिव होगा, क्योंकि चेंज करने से कुछ चेंज हुआ ही नहीं आपके पास, ठीक है। तो ये तो मैं लिख रहा हूं आर के लिए और ये है आपके पास में आर इनवर्स के लिए, तो रिफ्लेक्सिव तो होगा आपके पास में। क्लियर। चलते हैं आगे सिमेट्रिक के बारे में। सिमेट्रिक के बारे में बात करते हैं, अगर ए का रिलेशन बी से, इसका मतलब बी का रिलेशन ए से होगा, ठीक है। तो अब क्या करना है आपको, आपको इसको चेंज करना है। इसको चेंज करना है मीन्स आपको आर इनवर्स निकालना है, मीन्स दोनों को इंटरचेंज कर दीजिए, बी ए और यहाँ पर कितना आ जाएगा ए बी। मीन्स उस रिलेशन में आर इनवर्स में ये भी प्रेजेंट होगा, ये भी प्रेजेंट होगा, दोनों प्रेजेंट होंगे, that means बच्चों सिमेट्रिक भी होगा। तो रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है। ट्रांजिटिव की बात करते हैं, देखो बच्चों, जैसे फॉर एग्जांपल वन का रिलेशन थ्री से है, थ्री का रिलेशन फाइव से है, ठीक है। तो ट्रांजिटिव क्या कहता है, वन का रिलेशन भी होगा फाइव के साथ में। क्लियर है। तो देखिए अगर ये प्रेजेंट है तो इसका इनवर्स क्या होगा बच्चों, थ्री का वन के साथ, फाइव का थ्री के साथ और फाइव का वन के साथ। एक एक करके देखते हैं। देखो बच्चों, थ्री का वन के साथ, बट वन का कोई है नहीं अपने पास, तो आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। देखो फाइव का थ्री के साथ, अब थ्री से स्टार्ट हो रहा है तो यहां से स्टार्ट करते हैं। देखो फाइव का थ्री के साथ, ठीक है, और थ्री का वन के साथ, तो किसका होना चाहिए, तो फाइव का वन के साथ में होना चाहिए। क्या ऐसा है? बिल्कुल देखो बच्चों, फाइव का वन के साथ में है, that means आपका ये ट्रांजिटिव भी होगा। That means तीसरा भी सही है और ए बी और सी तीनों सही है। That means आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा बच्चों, फोर्थ ऑप्शन सही होगा। क्लियर है। चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 46 के बारे में। क्या है 46 बच्चों, इसका प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट निकालना है। प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट निकालने के लिए सबसे पहले इसको रेशनलाइज कीजिए, तो ये आएगा one minus iota divide by one plus iota into one minus iota. कितना आएगा, one minus iota divide by one minus iota square, that is plus one, so one minus iota divide by two. ठीक है, ये आ गया हमारे पास में कॉम्प्लेक्स नंबर। अब देखो सबसे पहले तो कौन से क्वाड्रेंट में बच्चों, तो ये है फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव। कौन सा क्वाड्रेंट होता है, फोर्थ। फोर्थ में कैसा आता है बच्चों, नेगेटिव आता है। नेगेटिव आता है मतलब ये दोनों तो गलत हो जाएंगे। ठीक है, अब इसमें से कौन सा सही है, तो इसमें से देख लो फोर्थ क्वाड्रेंट में कौन सा है, तो फोर्थ में बच्चों सिर्फ यही है, ये तो फोर्थ क्वाड्रेंट में है नहीं, ये तो थर्ड क्वाड्रेंट में है। अपने को पता है कि कौन से क्वाड्रेंट में है, फोर्थ में, तो आपको एंगल कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, सेकंड ऑप्शन सही होगा 46 के अंदर। क्लियर है। चलिए इसी के साथ आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों 47 के अंदर। क्या है क्वेश्चन नंबर 47?
What is the modulus of this complex number? बच्चों ध्यान से देखिए कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर होगा बच्चों? ये कॉम्प्लेक्स नंबर है हमारे पास में कौन सा, that is root three iota minus one divide by two. अगर आपको याद होगा ये कॉम्प्लेक्स नंबर तो ये है बच्चों होमेगा, और होमेगा का मॉडुलस कितना होता है हम सबको पता है बच्चों वन, तो उसकी पावर चाहे कुछ भी कीजिए उसका मॉडुलस हमेशा वन होगा। क्लियर है? अब आप में से बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर हमें कैसे पता चलेगा कि ये ओमेगा से करना पड़ेगा, तो कोई बात नहीं है बच्चों, सीधा कर सकते हो मॉड जेड की हेल्प से। मॉड जेड से कितना आएगा, एक्स का स्क्वायर ना, रियल पार्ट का square minus one by two का square one by four, root three by two का square that is three by four, और इसका रूट कितना आ गया बच्चों वन। ये इस कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस वन है और ये मॉड की प्रॉपर्टी होती है, अगर उसके ऊपर कुछ पावर है तो सीधी उसके ऊपर लगा दो तो 200, फिर से आंसर कितना आएगा बच्चों वन। क्लियर? तो ये हो गया आपके पास में कौन सा थर्ड ऑप्शन सही 47 के अंदर। चलें आगे, चलिए बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 48 के बारे में। क्या है देखो, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. बच्चों अपने को ये स्टेटमेंट कंसीडर करने हैं और बताने हैं कि कौन सा ऑप्शन uh, सही होगा इसमें से, ठीक है। सबसे पहले के बारे में बात करते हैं, n factorial divide by three factorial is divisible by six where n is greater than three. देखो बच्चों ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि अगर n three से बड़ा है तो ये हमेशा सिक्स से डिविजिबल होगा। क्या सिक्स से डिविजिबल होगा? तो चलिए अपन चेक कर लेते हैं, n की वैल्यू फोर के लिए चेक कर लेते हैं क्या होगा बच्चों। फोर के लिए होगा four factorial divide by three factorial, four factorial by three factorial होता है बच्चों कितना, फोर इंटू थ्री फैक्टोरियल, तो थ्री फैक्टोरियल कट जाएगा, फोर आएगा बच्चों। क्या फोर सिक्स से डिविजिबल है? तो बिल्कुल डिविजिबल नहीं है, four is not divisible by six, नहीं है डिविजिबल। और अगर नहीं है तो बच्चों ये तो पहले के लिए ही गलत हो गया, तो पूरी दुनिया का के लिए क्या सही होगा, ठीक है। इसलिए क्या हो गया, पहला गलत हो गया है बच्चों, ए गलत हो गया है। अब बात कर लेते हैं बी के बारे में। अच्छा ए गलत किस है, इसका मतलब पहला ऑप्शन नहीं होगा, तीसरा नहीं होगा। एक बार बी को और चेक कर लेते हैं। N factorial by three factorial plus three is divisible by seven for n will be greater than three. देखो बच्चों अगर n की वैल्यू थ्री के बारे में, थ्री से बड़े के लिए बात कर रहे हैं तो फोर के बारे में, तो ये अपने अभी अभी निकाला था, कितना आया था फोर, फोर प्लस थ्री कितना आ गया बच्चों, ये आ गया आपके पास में सेवन। अगर ये सेवन आ रहा है that means ये सेवन से डिविजिबल है बच्चों, तो फोर के लिए तो सही हो गया। आगे बात करते हैं फाइव के लिए क्या हो रहा है दुनिया में, फाइव के लिए चेक करो तो कितना आएगा, फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, ठीक है ना। इसमें क्या हो जाएगा five factorial by three factorial, so five into four बाकी पार्ट कट जाएगा, so twenty plus three that is twenty three. क्या ट्वेंटी थ्री बच्चों सात से भाग जाता है ट्वेंटी थ्री में? तो बिल्कुल नहीं जाता, तो ये गलत हो गया किसके लिए, एन बराबर फाइव के लिए। फाइव के लिए गलत हो गया तो पूरी दुनिया के लिए सही है तो भी कोई मतलब नहीं है, ये स्टेटमेंट गलत माना जाएगा।
ए गलत, बी गलत, that means neither A nor B, fourth option आपका सही होगा। दोनों स्टेटमेंट आपके कैसे हैं बच्चों, गलत स्टेटमेंट है। क्लियर है? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 49 के बारे में। क्या है question number 49? In how many ways can a team of 5 player be selected? बच्चों 5 बच्चों की आपको क्या 5 प्लेयर की एक टीम सेलेक्ट करनी है। कितने में से करनी है बच्चों? 9 में से करनी है। 9 लोग हैं उसमें से 5 को सेलेक्ट करना है। As to exclude 2 particular person player, दो पर्टिकुलर पर्सन को क्या करना है बच्चों, एक्सक्लूड करना है। मींस दो लोग ऐसे हैं जिनको आपको सिलेक्ट कभी करना ही नहीं है, तो जिनको करना नहीं है पहले ही उनको दूर भगा दो, ठीक है। पर जिन दो को कभी नहीं करना है तो उनको 9 में से हटा दो। तो 9 में से 2 को हटा दिया तो पीछे कितना बचेगा बच्चों, 7। अब ये जो 7 प्लेयर है इसमें से आपको 5 सेलेक्ट करने हैं। क्या तरीका होगा बच्चों, सेवन सी फाइव, और सेवन सी फाइव बराबर होता है सेवन सी टू के, जिसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, seven into six divide by two, कितना आ जाएगा, दैट इज 21। क्लियर है सबको? ऐसा कौन सा ऑप्शन है? सेकंड ऑप्शन, यही सही आंसर है। बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा ये कैसे निकाल दिया सेवन सी टू इतना जल्दी से, इसमें तो फैक्टोरियल का फॉर्मूला लगता है। तो बच्चों शॉर्टकट आइए, शॉर्टकट क्या होता है, नीचे 2 तो 1 से इंटू 2, ठीक है ना। नीचे जो नंबर है 1 से लेकर के 1 तक का मल्टीप्लीकेशन, ऊपर डिक्रीजिंग ऑर्डर में उतने ही नंबर जितने नीचे लिखे हैं, नीचे 2 तो ऊपर भी 2, तो सेवन इंटू सिक्स, ठीक है। बस यही है आपका आंसर, कट जाएगा 21, ठीक है। तो ये होता है इसमें शॉर्टकट, आपको इस तरीके से एनसीआर की वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं बच्चों। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 50 के बारे में। देखो क्या है, in the expansion of this what is the n plus one term from the end. देखो बच्चों बहुत सारे बच्चे इसके अंदर क्या करते हैं, पहले देखते हैं कि uh, पीछे से पूछिए तो आगे से कौन सी होगी, कुछ नहीं करने की जरूरत। अगर बाइनोमियल का क्वेश्चन है तो बच्चों उनको उल्टा कर दो, वन प्लस एक्स को पहले एक्स को बाद में, इसकी पावर टू एन ऐसे लिख लो। अब क्या बोल रहा है, in the expansion of this n plus one term from the end. अब इसमें हम क्या करेंगे, इनिशियल वाला फॉर्मूला ही लगाएंगे एन प्लस वन के लिए, ठीक है। आगे क्या बोला, when arranged in the decreasing power of x, जब इसको डिक्रीजिंग पावर ऑफ x में अरेंज करें तो बस काम हो गया बच्चों, एंड से निकालना है, इसमें इनिशियल से निकाल दो, वही आंसर क्या आएगा, two n C n one by x की power two n minus n into x की पावर एन, तो ये तो कट जाएंगे, x की पावर n आ रहा है दोनों जगह, तो यही आंसर है बच्चों। इसे कैसे लिखते हैं, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, c पहला नंबर फिर दूसरा नंबर है ना, ये इसको रिप्रेजेंटेशन का तरीका होता है बच्चों। यहाँ पर n लिखा हुआ होता है और यहाँ पर r लिखा हुआ होता है, तो थर्ड ऑप्शन आपका सही है, x cut गया, x कहीं आएगा नहीं, तो बहुत सारे ऑप्शंस में तो बच्चों x दे रखा है तो वो गायब हो गया है। क्लियर है, थर्ड ऑप्शन सही है। चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 51 क्या कह रहा है देखो, क्वेश्चन नंबर 51 में कह रहे हैं बच्चों, if the sum of the first 9 term of an AP is equal to the sum of 11 term. चलिए लगा देते हैं फॉर्मूला। 9 टर्म का सम का formula nine by two into two A plus nine minus one into D, किसके बराबर बता रहे हैं बच्चों अपने को, 11 टर्म के, eleven by two two A plus eleven minus one into D. देखो पहले तो यहां से क्या रिलेशन आ रहा है ना, इसको काट दो। देखो 2 से 2 गया, नौ इंटू दो अट्ठारह A plus eight into nine seventy two D बराबर कितना आएगा, eleven into two twenty two A plus ten into eleven एक सौ दस डी कितना आएगा। देखो इसको उधर ले जाओ, उसको इधर, या सभी को उधर ले जाओ, एक काम करो सबको उधर भगाओ, फोर ए प्लस एक सौ दस minus seventy two, fast seventy two एक सौ दस में सेपरेट करना है, दस ऊपर अट्ठाईस इधर, कितना बचेगा थर्टी एट डी बराबर जीरो। दो से भाग दे दो, two A plus nineteen D बराबर जीरो। आपसे क्या पूछा है बच्चों, आपसे पूछा क्वेश्चन में ट्वेंटी टर्म का सम पूछा गया है, then what is the sum of the first twenty term. देखो बच्चों two A plus twenty minus one into D यहाँ पर लिखा गया है, इसको ट्वेंटी बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, यही होगा बच्चों एस ट्वेंटी। ठीक है, तो एस ट्वेंटी की वैल्यू कितनी होगी, क्योंकि ये जीरो था तो इसका आंसर आएगा जीरो। बिल्कुल सही आंसर कौन सा होगा, फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, चलते इसी के साथ आगे बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 52 के बारे में। क्या है question number 52, if the fifth term of an AP is 1 by 10 and 10th term is 1 by 5, then what is the sum of the first 50 term? देखो बच्चों पांचवी टर्म एक बटे दस और दसवीं टर्म एक बटे पांच, क्या करना है, a plus four D, a plus n minus one into D formula होता है, n की वैल्यू फाइव पुट कर दे, that will be equal to one by ten, और a plus दसवीं टर्म कितनी होगी नाइन डी बराबर एक बटा पांच, इसमें से इसको घटाओ, देखो a cancel out कितना आएगा four minus nine minus five D बराबर एक बटा दस माइनस एक बटा पांच। एलसीएम लीजिए कितना आएगा टेन, टेन से डिवाइड किया वन, फाइव से डिवाइड करो दो, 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 कितना आएगा माइनस वन बाई टेन। ठीक है, यही होगा। इसको क्या कीजिए फाइव माइनस फाइव से भाग दे दीजिए, सो डी बराबर आ गया बच्चों वन बाई फिफ्टी आ गया डी। डी की वैल्यू पुट करो पहले वाले में, ए कितना आ रहा है देखो, आ, कितना आएगा ए, डी की वैल्यू पुट करो तो ए बराबर आएगा बच्चों one by ten minus four into D, that is four by fifty. LCM fifty, five minus four, ये भी आएगा बच्चों वन बाई फिफ्टी। इसका मतलब ए और डी दोनों बराबर है और दोनों की वैल्यू है बच्चों वन बाई फिफ्टी। आपसे पूछा क्या है, find the sum of the first fifty term. बच्चों पहली पचास टर्म का सम, पहली पचास टर्म का सम कितना आएगा, आओ देखते हैं बच्चों। एस फिफ्टी बराबर fifty by two प्लस ए और डी दोनों बराबर आ रहे हैं, फॉर्मूले में दोनों को बराबर पुट कर दो, two A plus forty nine A कर दो, ये इसको भी ए और डी दोनों बराबर है, डी को भी ए पुट कर दो, कितना आएगा fifty by two into fifty one A, A कितना था वन बाई फिफ्टी, कट जाएगा, तो आंसर कितना आ गया बच्चों ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव। ऐसा कौन सा ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन, जो कि आपका सही आंसर है। ठीक है, समझ में आ रहा है सभी को? चलते हैं आगे, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 52 के बारे में, बात हो चुकी है 53। ओहो देखो बाइनरी ऑपरेशन बड़े आसान होते हैं बच्चों। सबसे पहले तो इसको देख करके बच्चों को ये लगता है कि कैसे करना है सोल्व, तो एक काम कीजिए, इसको नंबर्स में कन्वर्ट कर लीजिए। ठीक है, कैसे कन्वर्ट करते हैं देखो जो बहुत आसान होता है। ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं। एक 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 जीरो जीरो एक एक, क्या करना है आपको, आपको इसको लिखना है बच्चों टू की पावर जीरो, टू की पावर जीरो, ये है बच्चों टू की पावर एक। अब देखो बच्चों अगर यहाँ वन होता तो ये टू की पावर टू होता, बट वो जीरो के साथ मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाएगा, तो टू गायब थ्री गायब, ये है टू की पावर फोर, ये टू की पावर फाइव और ये टू की पावर सिक्स, इन सबको जोड़ दो। देखो बच्चों यही है आपका टोटल नंबर। ठीक है, कितना आएगा sixty four plus thirty two plus sixteen plus दो प्लस एक। देखो बच्चों ध्यान से जोड़ के कितना आ रहा है, दो और एक तीन छह, छह और तीन छह और चार दस, दस और तीन और दो पांच पंद्रह, पांच एक एक, ध्यान से देखना, एक और एक दो, दो प्लस तीन पांच प्लस छह ग्यारह, एक सौ पंद्रह है बच्चों। First number will be one one five. चलिए बात करते हैं दूसरे नंबर के बारे में, ये कितना होगा, आओ ये देखते हैं। ये टू की पावर जीरो वन, टू, टू की power one that is two, two की पावर टू फोर, टू की पावर थ्री गायब, टू की पावर फोर कितना सिक्सटीन, कितना आ गया बच्चों ट्वेंटी थ्री, है ना, सात प्लस सोलह ट्वेंटी थ्री। आपको बच्चों एक सौ पंद्रह में तेईस का भाग देना है, सबको देना आता होगा, किससे देते हैं दे दीजिए, कितना आएगा एक सौ पंद्रह पांच बार। तो बच्चों फाइव होगा, फाइव, फाइव कौन सा ऑप्शन है आइए चेक करते हैं। ये है बच्चों एक, दो की पावर जीरो एक, टू की पावर वन गायब, टू की power two four, so four plus one five, यही है बच्चों, आगे जाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आपसे यहाँ पर चेक करना था कि फाइव कौन सा ऑप्शन है, तो फाइव पहला ही ऑप्शन है वन जीरो वन टू। ये गलत, ये गलत, वो गलत, सब गलत। ठीक है, चले आगे, चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 54। 54 भी वैसा ही है जैसा अभी अभी हमने किया था, इसमें भी कन्वर्जन करने हैं बच्चों पहले। चलिए कन्वर्जन करते हैं। क्या है देखो, बहुत बड़ा सा नंबर है, ध्यान से देखना बच्चों। टू की पावर जीरो वन प्लस टू की पावर वन टू, टू की पावर टू फोर, थ्री गायब, टू की पावर फोर सिक्सटीन। अब देखना ध्यान से, टू की पावर फोर तक यहाँ पर आ रहा है, ये फाइव सिक्स सेवन, टू की power eight that is two fifty six, ठीक है ना, तीन गायब है ना, फाइव सिक्स सेवन, तो एट, टू की पावर एट होता है टू फिफ्टी सिक्स, इन सबको जोड़ दो, टू फिफ्टी सिक्स, बीस और तीन तेईस, कितना आएगा, छह और तीन नौ, पांच और दो सात, दो, टू सेवेंटी नाइन है बच्चों। ये नंबर कितना है, टू सेवेंटी नाइन। क्लियर। चलते हैं आगे वाले पे। आगे वाला तो बड़ा आसान है बच्चों, सबको जोड़ दो, one plus two plus four plus eight plus sixteen, पांच नंबर है, ये रे पांच नंबर लगातार, ठीक है ना, टू की पावर, बाइनरी का मतलब होता है टू की पावर में, इन सबको जोड़ोगे तो कितना आएगा, that is thirty one, है ना, थर्टी टू में से एक कम रहता है ना, अगली अगली जो पावर होती है उससे एक कम लगातार जब भी करो, सो थर्टी वन, तो दोनों नंबर आ गए अपने पास, ये थर्टी वन है, इसका मतलब थर्टी वन, इसका मतलब टू सेवेंटी नाइन। अब बच्चों आप निकाल सकते हो, एक्स क्यूब और वाई क्यूब आ गया, तो आप बाकी जो चीजें पूछी गई है वो सभी चीजें आसानी से निकाल सकते हैं। देखो क्या आएगा, एक काम करते हैं, उसमें एक्स वाई की जरूरत पड़ेगी तो इसमें क्यूबिंग कर देते हैं both side, x plus y का होल क्यूब बराबर थर्टी वन का क्यूब, कितना आएगा देखो बच्चों, x cube plus y cube plus three x y into x plus y बराबर थर्टी वन इंटू थर्टी वन का स्क्वायर। ऐसा मैंने क्यों लिखा अभी समझ में आएगा। देखो x cube plus y cube two seventy nine, इसमें देखो तो नाइन का भाग देता है, नाइन का भाग दोगे तो इसमें बचेगा पीछे कितना, थ्री वन थर्टी वन, ठीक है ना, इसीलिए मैंने उसको ऐसा लिखा था ना, plus three x y into thirty one बराबर थर्टी वन इंटू थर्टी वन का स्क्वायर। ये थर्टी वन देखो कट गया है, है ना, कॉमन आकर के, तो पीछे क्या बचेगा, एक्स वाई बराबर थर्टी वन का square minus nine divide by three आ गया। चलिए हमसे पूछा क्या है ये, इसको ओपन कीजिए, x square plus y square minus two x y plus x y will be minus x y. इसको फिर परफेक्ट बनाया, एक्स प्लस वाई का whole square minus three x y, ठीक है। देखो बच्चों एक्स प्लस वाई का whole square, x plus y का रहा ये रहा थर्टी वन, थर्टी वन का होल स्क्वायर माइनस इस थ्री को इधर मल्टीप्लाई कर दो, थ्री एक्स वाई बराबर थर्टी वन का square minus nine, that is thirty one का स्क्वायर माइनस नाइन, तो ये तो कट जाएगा और वो माइनस माइनस हो गया बच्चों प्लस, तो नाइन आंसर आएगा। लेकिन देखो बच्चों फिर आपको बाइनरी फॉर्मेट में है, ठीक है, तो नाइन कौन सा होगा चलो चेक करते हैं। ये है बच्चों वन, टू की पावर वन गायब, फोर और एट, आठ और चार बारह और तेरह, ये तो नाइन नहीं है, ठीक है, इसको चेक करो, ये एक, टू की पावर वन, टू की पावर टू गायब, टू की power three eight, so eight plus one nine, बिल्कुल सही है सेकंड ऑप्शन। ऐसे आप बाकियों को चेक कर सकते हो, बाकी कोई भी ऑप्शन नाइन के बराबर नहीं होगा। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव क्या है देखो, अच्छा 55 में चेक करना है कि देखो बच्चों कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखो बच्चों पहला ऑप्शन तो कभी जिंदगी में सही नहीं हो सकता क्योंकि x नेगेटिव और y पॉजिटिव बोला गया है और ये तो दोनों ही आपके पास में क्या है, गलत है। दूसरे में क्या है, x नेगेटिव y पॉजिटिव हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, तीनों हो सकते हैं ना, इन तीनों, इन दोनों कंडीशन के हिसाब से दोनों हो सकते हैं, ठीक है। अब चेक कर लेते हैं अपन इस कंडीशन को, x plus y less than two. देखो बच्चों दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा, दो। क्या दो दो से छोटा होता है बच्चों? नहीं होता, तो ये गलत, पहला गलत, दूसरा गलत। इसको चेक करो, माइनस एक प्लस चार तीन दो से छोटा होता है क्या? नहीं होता है, ये गलत। माइनस एक प्लस दो एक, एक दो से छोटा होता है क्या? ये सही बात है, तो ये सही हो रहा है। और फाइनली आपको इस कंडीशन को भी चेक करना है, इसमें चेक करोगे तो भी सेटिस्फाई कर जाएगा। देखो बच्चों माइनस एक पुट करोगे तो माइनस पांच माइनस आठ प्लस बारह, ठीक है, तो that will be equal to minus one will be less than zero, ये भी होता है, तो ये बिल्कुल सही है बच्चों, चौथा ऑप्शन, ठीक है। तो आप पुट करके चेक कर लीजिए, ऐसा ऑप्शन जो चारों कंडीशन को सेटिस्फाई करता है वही होगा बच्चों आपका सही आंसर। क्लियर? तो चलिए बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 56 में, consider the following statement in respect of the function y बराबर ग्रेटेस्ट इंटीजर x। तो आपको बताना है कि बच्चों कौन सा ऑप्शन सही है ना, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर x है तो इसके रिस्पेक्ट में कौन सा ऑप्शन सही है। पहला स्टेटमेंट क्या है देखो, this is derivative is zero at x equal to zero point five. देखो बच्चों डेसिमल पर ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ कैसा होता है बच्चों, ऐसा, ठीक है ना, और कंटिन्यूअस होता है ना, लगातार होता है, और ये कहीं पर भी आपका ब्रेक भी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ये काम ब्रेक होता है इंटीजर्स पर, डेसिमल पर कहीं ब्रेक नहीं होता है। तो ये कह रहा है कि इट्स डेरिवेटिव इज जीरो, तो बिल्कुल सही बात है बच्चों। ये जो लाइन होती है आपकी एक्स एक्सिस के पैरेलल होती है, तो यहाँ पर m कितना होगा, जीरो। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है it is continuous at x equal to zero point five. देखिए बच्चों ग्रेटेस्ट इंटीजर के पूरे ग्राफ की बात करोगे तो कंटिन्यूअस नहीं होगा, बट इस पॉइंट पर तो कंटिन्यूअस है, क्योंकि इस पॉइंट के दोनों साइड लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों क्या होगी बच्चों, बराबर होगी। क्लियर है? तो पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, दोनों सही है। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, both A and B will be correct. आपका जो थर्ड ऑप्शन हो जाएगा वही होगा आपका सही आंसर। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 57। 57 में देखो कौन सा ऑप्शन सही होगा। What is the degree of this differential equation. बच्चों जब भी डिग्री निकालनी हो तो सबसे पहले बनाना होता है पॉलिनोमियल, तो बनाते हैं। देखो पावर थ्री कर दीजिए दोनों side, d y by d x का होल स्क्वायर की power three will be equal to d two y by d x square की पावर फोर कर दी, पॉलिनोमियल बन गया। अब बच्चों इसको सोल्व करने की जरूरत नहीं है क्योंकि डिग्री किस पे डिपेंड करती है, हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट पर, और इसकी पावर कितनी है बच्चों, फोर, तो जो इसकी पावर है वही डिग्री है। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, तो इसकी डिग्री कितनी आ जाएगी, चार आ जाएगी। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी 58, 58 में क्या पूछा है देखो बच्चों, radioactive substance decay at a rate proportional to the amount substance present. देखो क्या कह रहा है आपको, आपको ये कह रहा है कि यहाँ पर एक आपके पास में ऐसा रेडियो एक्टिव पदार्थ है D R by D T that will be D equal to minus K T. ये माइनस के टी क्या, देखो एक तो डी के हो रहा है इसके अंदर, के कांस्टेंट है और किसके साथ में, टाइम के साथ में, ठीक है। तो कितना आ जाएगा यहां से देखो, D R by D T, a radioactive substance decay at a rate proportional to the amount. अच्छा, this is the directly proportional to R, T नहीं बच्चों, directly proportional to minus K R. Substance जो आर होगा, जिसको अपन ने आर माना है, ठीक है ना, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और डी के हो रहा है इसलिए माइनस साइन आ जाएगा। क्लियर, इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, D R by R, R को नीचे ले आओ, बराबर माइनस के डी टी, कितना आएगा देखो बच्चों, that will be equal to L N R, L N R बराबर माइनस के टी प्लस सी। चाहो तो इसको भी आप एल एन ए लिख सकते हो बच्चों, ठीक है। इसको इधर ले आइए, so that is L N R minus L N A, so that is R by A will be equal to minus K T. कितना आ जाएगा यहां से, अगर इसको सिंप्लीफाई करें तो लॉ को हटा दीजिए, सो आर बाई ए बराबर e to the power minus K T. अब आपसे क्या कहा गया है, आपको ये कहा गया कि आगे if half of the substance decay in 100 years, क्या है मतलब बच्चों कि ए, जो आर है आपके पास में वो ए बाई टू कब हो जाता है 100 साल के अंदर, तो बच्चों आर की value A by two put कीजिए, तो वन बाई टू बराबर e to the power minus K, और टाइम पीरियड कितना है बच्चों 100 ईयर्स, तो यहाँ पुट कर दीजिए 100। इसको सॉल्व करके यहाँ से के निकालना है बच्चों, तो दोनों साइड लॉग ले लीजिए ई के बेसिस पे, सो एल एन टू की पावर माइनस वन बराबर माइनस के इंटू हंड्रेड, तो यहाँ से के की वैल्यू आएगी बच्चों कितनी, माइनस साइन को बाहर ले आइए, so L N two divide by hundred, यही होगा बच्चों के, और ऐसा कौन सा ऑप्शन है, पहला ऑप्शन। क्लियर, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 58। आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 59 के बारे में। क्या है देखो 59, डोमेन ऑफ दिस फंक्शन। बच्चों डोमेन निकालने के लिए क्या करना होता है, ये कैसा होना चाहिए, ये होना चाहिए बच्चों जीरो या जीरो से बड़ा। ये जीरो और जीरो से बड़ा कब होगा, अच्छा इसका स्क्वायर भी है बच्चों, तो इसको फैक्टराइज कर दीजिए, one minus x plus one into one plus x minus one will be positive, minus x plus two और एक्स माइनस वन से वन कट जाएगा, that is greater than equal to zero. इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है बच्चों, इसमें सारे कोएफिशिएंट्स को पॉजिटिव बनाते हैं सबसे पहले, तो ये हो जाएगा x minus two, that is x will be less than equal to zero, ये आ गया। अब इसको नंबर लाइन पे पुट कर लीजिए बच्चों, तो ये आ जाएगा जीरो, इधर दो, प्लस माइनस और प्लस, ठीक है। और आपका आंसर वही होगा जहां नेगेटिव साइन आया, नेगेटिव साइन कहां पर है बच्चों, हाँ, जीरो से दो के बीच में, और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर है।
चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 क्या है देखो हमारे पास में, the area of the region bounded by this parabola and latus rectum is 24। देखो बच्चों इस टाइप का एक पैराबोला है, उसका लेटस रेक्टम के साथ में एरिया आपको दिया गया है कितना, 24। और हमें पता होता है बच्चों कि ये एरिया कितना होता है, ये पॉइंट जीरो होता है और ये पॉइंट के कॉमा जीरो होता है। तो ये एरिया होगा बच्चों जीरो से के तक इस फंक्शन का इंटीग्रेशन, और उसको टू टाइम अगर कर दें तो ये ए के बराबर आ जाएगा और ए की वैल्यू दे रखी है 24। और जीरो से लेकर के तक डबल क्यों किया, क्योंकि जितना एरिया ऊपर आएगा उतना ही नीचे आएगा। तो जीरो से के तक इंटीग्रेट कीजिए, फंक्शन क्या हो जाएगा, y बराबर फोर के एक्स का रूट इंटू डी एक्स। इसको सॉल्व कर लेते हैं बच्चों, देखते हैं कितना आएगा। सो that will be 4 बाहर आ जाएगा, k भी बाहर आ जाएगा, रूट के एक्स का integration three by two divide by three by two, एक टू पहले से बाहर था बच्चों वो पहले से ही रहेगा, और that will be equal to a, a दिया है बच्चों आपको 24, ठीक है। इसमें लिमिट पुट कर दीजिए कहां से कहां तक, जीरो से लेकर के के तक। ध्यान से देखना बच्चों, टू ऊपर आएगा एट बाई थ्री, ठीक है। अब यहां पर कितना आएगा, रूट के, और k की पावर थ्री बाई टू होगा बच्चों, k की power one by two into k, so that is root k into k, ठीक है। That will be equal to 24। इसको काट दीजिए बच्चों तीन बार, root k into k will be k और k into k k square, so k square बराबर 9, और के स्क्वायर अगर 9 है बच्चों तो के का मान कितना आने वाला है, के का वैल्यू 3 आने वाला है, क्योंकि के पॉजिटिव दिया है आपको। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, थर्ड ऑप्शन। क्लियर होगा। चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 61। देखो बच्चों इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन आप सबका फेवरेट होगा। साइन कोस एक साथ दिख जाए पावर 2 में तो निकालिए बच्चों कोस को बाहर। कोस बाहर आएगा तो क्या आएगा, cos square x, cos square x ऊपर जाकर के हो जाएगा बच्चों sec square x. Sine by cos हो जाएगा बच्चों टेन एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, ऐसा बन जाएगा। क्या किया मैंने, कॉस एक्स को बाहर कॉमन निकाल दिया है बच्चों। अब क्या करना है, अब करना है बच्चों टेन एक्स प्लस वन को टी पुट, तो sec square x into d x बन जाएगा बच्चों आपका कितना, डी टी। पुट करो देखो, sec square x into d x d t, ये टी स्क्वायर। अब क्या करना होता है, लिमिट चेंज करनी होती है। लिमिट देखो ध्यान से, एक्स को जीरो पुट किया तो टेन जीरो का मान zero, zero plus one one, so lower limit one, upper limit pi pi four forty five degree, ten forty five degree one, one plus one two, तो upper limit will be two. That is the integration. आप सबको आता होगा बच्चों क्या होता है, minus one by t, limit put कीजिए वन से two, so that is minus one by two plus one upon one, LCM will be two, so minus one plus two that is one by two, तो one by two will be the answer है बच्चों, बिल्कुल है, देखो ये रहा, ठीक है। सेकंड ऑप्शन सही होगा 61।
वन के अंदर। क्लियर होगा? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 62। ये भी इंटीग्रेशन का है। देखो बच्चों बिल्कुल सेम क्वेश्चन अभी अभी जो हमने किया, सबको नीचे ले आओ। साइन एक्स का रूट साइन एक्स, ठीक है, कॉस की power minus three that will be cos cube x का रूट, पावर वन बाई टू का मतलब होता है रूट, ऊपर है बच्चों डी एक्स। फिर से वही काम करना है बच्चों, देखो रूट साइन और रूट कॉस क्यूब, तो कॉस की पावर फोर से डिवाइड कीजिए ऊपर नीचे रूट के अंदर, तो ऊपर तो करोगे तो कॉस की पावर फोर क्या बन जाएगा, सेक की पावर फोर, लेकिन रूट के अंदर है बच्चों तो वो बनेगा फिर से देखो sec square x into d x. नीचे आते हैं रूट कॉस की पावर फोर तो कॉस क्यूब तो कट जाएगा और साइन बाई कॉस कितना हो जाएगा रूट टेन एक्स। अब आपको वही काम करना है, टेन एक्स को मान लीजिए बच्चों टी स्क्वायर, तो sec square x into d x बराबर कितना आ जाएगा two T D T. Put कर दो, देखो two t d t, sec square x into d x two t d t, ये टी स्क्वायर का root that is t, t से टी कैंसिल आउट, तो डी टी का integration t plus c. T किसको माना था अपन ने, टेन एक्स बराबर टी स्क्वायर, तो टी बराबर root ten x, so two rate root ten x plus c, यही होगा बच्चों आपका आंसर। है ऑप्शन? बिल्कुल है बच्चों, कौन सा, सेकंड ऑप्शन। ठीक है, चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 63। 63 क्या है देखो, इसको इंटीग्रेट करना है। अच्छा क्या निकालना है, I one plus I two. देखो बच्चों पहले ही जोड़ दो आप, है ना, इंटीग्रेशन करने के बाद जोड़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, पहली टर्म क्या है ध्यान से देखो, e की power x divide by e की पावर x plus e की पावर माइनस x प्लस, देखो बच्चों यहाँ पर e की पावर टू एक्स है ना, और इधर x और माइनस x था, तो इसी को देखते हुए नीचे e की पावर माइनस x से मल्टीप्लाई किया, तो ये तो हो जाएगा e की power plus two minus x that is plus x, और वन के साथ e की पावर माइनस x मल्टीप्लाई होकर के e की पावर माइनस x, ऊपर भी हमें करना पड़ेगा, नीचे किया है तो e की power minus x into d x. देखो बच्चों दोनों का डिनोमिनेटर सेम हो गया और आंसर आ गया one into d x that is x plus c. कितना आसान क्वेश्चन था, और ऐसा ऑप्शन कौन सा है, सेकंड ऑप्शन। क्या किया हमने, एक बार दोबारा देखे ध्यान से, इसको डिनोमिनेटर और मल्टीप्लीकेशन किया e की पावर माइनस एक्स के साथ में, ठीक है, तो नीचे दोनों का डिनोमिनेटर सेम बन जाएगा बच्चों। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 64। 64 क्या कह रहा है हमें, क्वेश्चन नंबर 64 कह रहे हैं x divide by mod x का इंटीग्रेशन बच्चों सिग्नम x, सिग्नम x क्या होता है बच्चों, जब x नेगेटिव होता है तब माइनस वन होता है बच्चों, minus one into d x minus two से minus one that is minus x लिमिट पुट कर दीजिए बच्चों, minus minus one plus two that is one, so one into minus one will be minus one. ऐसा है ऑप्शन? बिल्कुल है बच्चों, कौन सा? सेकंड ऑप्शन। ठीक है, चले आगे, चलिए चलते हैं, देखते हैं अगला question 65। Oh, critical points, how many extreme values does sin 4x plus 2x where x lies between 0 से पाई बाई 2। ठीक है ना, ये जो एक्सप्रेशन है, ठीक है ना, इसके लिए कितनी एक्सट्रीम वैल्यूज एग्जिस्ट करेगी बच्चों? तो हमने इसको एक फंक्शन मान लिया y बराबर sin 4x plus 2x, इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, सो dy by D x बराबर कितना आएगा, 4 into cos 4x minus plus 2 will be equal to 0। Extreme values वहां मिलती है जब ये 0 होता है, तो यहां से मिलेगा बच्चों cos 4x will be equal to minus one by two. अब देखो बच्चों, आपको ये बताना है कि cos 4x minus one by two कब होगा, यदि x हमारा 0 से पाई बाई टू के बीच में है। देखो बच्चों, अगर x 0 से पाई बाई टू के बीच में है तो 4x कहां पर होगा बच्चों, 4x होगा 0 से लेकर के 2 पाई के बीच में, और 4x को बच्चों अगर t मान लें तो t की वैल्यू है 0 से 2 पाई में, और cos 4x को t मानेंगे तो यहां से cos t बराबर minus one by two. That means बच्चों अब आपको इसके लिए बात करनी है cos t के बारे में कि cos t की वैल्यू माइनस वन बाई टू कब होगी और कौन से इंटरवल में, 0 से 2 पाई में। तो हम सबको पता है बच्चों cos का ग्राफ 0 से 2 पाई में ऐसा होता है और माइनस वन बाई टू वाली लाइन यहां पर होगी और ये दोनों लाइंस आपस में कट करेगी बच्चों दो पॉइंट्स पर, और दो पॉइंट पे कट करेगी तो एक्सट्रीमम वैल्यूज भी बच्चों इसकी दो होगी इस इंटरवल के लिए। क्लियर होगा? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 66। क्या कह रहे हैं देखो 66 के अंदर अपने को the maximum value of this function, बच्चों इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। तो देखो बच्चों टेन और कॉट एक दूसरे के क्या होते हैं बच्चों, उल्टे रेसिप्रोकल। ऐसा जब भी होता है तो हम लगाते हैं बच्चों A M is greater than और equal to G M. Tan x into cot x का प्रोडक्ट होगा बच्चों 1, ठीक है ना, टेन एक्स और कॉट एक्स को लिखा वन बाई टेन एक्स, तो ये कट जाएगा और कट के कितना आएगा 1। तो यहां से बच्चों अपने ये पता चलेगा कि tan x plus cot x हमेशा 2 या 2 से बड़ा होगा और कहां तक जा सकता है बच्चों, इनफाइनाइट तक जा सकता है। क्यों? क्योंकि लिमिट x कहां तक जा रही है, पाई बाई टू की तरफ। तो ये इंटरवल है बच्चों 2 से लेके अनंत तक है, ठीक है।
और दो से लेके अनंत तक का जब आप रेसिप्रोकल करोगे बच्चों tan x plus cot x, ठीक है, तो वो होगा बच्चों लेस देन और इक्वल टू वन बाई two, ठीक है ना। जब इसको उल्टा करोगे तो क्या हो जाएगा, इनइक्वलिटी का साइन भी चेंज हो जाएगा, ठीक है, और साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है, तो इसका जो अधिकतम मान आएगा, ठीक है, वो आपका कितना आ जाएगा बच्चों, वो आ जाएगा वन बाई टू। जब मिनिमम वैल्यू उधर टू है तो मैक्सिमम आएगी आपकी वन बाई टू, और ऐसा कौन सा ऑप्शन है, सेकेंड ऑप्शन। क्लियर। चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 67। 67 में देखो क्या करना है हमें बच्चों, एफ ऑफ टू का वैल्यू निकालना है, और एफ ऑफ टू निकालने के लिए हमें फंक्शन चाहिए होगा, और फंक्शन चाहिए उसके लिए इस फंक्शनल इक्वेशन को सॉल्व करना होगा। तो एक बार तो देखो बच्चों इसको ऐसे ही लिखते हैं जैसा ये दी गई है हमें क्वेश्चन के अंदर, लेकिन इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये आ जाएगा four x square minus one by x square, ऐसा है। अब एक काम करते हैं, देखो बच्चों इसमें x को रिप्लेस कर देते हैं किससे, वन बाई एक्स से, तो x ये वन बाई एक्स हो गया, इसमें वन बाई एक्स पुट करोगे तो ये x हो जाएगा वापस, इसमें वन बाई एक्स पुट करोगे तो फोर बाई एक्स स्क्वायर, और इसमें वन बाई एक्स पुट करोगे तो एक्स स्क्वायर। अब हमारा मकसद क्या है बच्चों, एफ एक्स निकालने का। तो एक काम करते हैं, देखो बच्चों इसको चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, और इन दोनों को जोड़ देते हैं बच्चों। ध्यान से देखिएगा, four into four sixteen F x और यहां से minus one f x, so that is fifteen f x. अच्छा बच्चों हमने जोड़ा इसीलिए था ताकि ये माइनस फोर एफ एक्स और plus four f x cut जाए, ठीक है, यहां भी कट जाएगा बच्चों, minus four x square plus four x square cut जाएगा, सिक्सटीन माइनस वन इधर से भी मिलेगा बच्चों फिफ्टीन एक्स स्क्वायर, कितना आएगा तो देखो कितना आएगा, फिफ्टीन से फिफ्टीन कट जाएगा बच्चों, तो एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब देखो आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो अपनी वैल्यू। आपसे पूछा एफ ऑफ टू, तो एक्स को टू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा बच्चों फोर, और यही है आपका सही आंसर। आगे बात समझ में। चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 68 के बारे में। 68 क्या कह रहा है बच्चों, कंपोजिशन तीन बार निकालना है बच्चों, f of f of f of minus को तो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, लीनियर है तो, तो आप इसमें पुट करते रहिए और निकालते रहिए। सबसे पहले एफ ऑफ माइनस वन निकालिए, so that is minus four plus three, so that is minus one. अब बच्चों इसको वापस पुट कर दीजिए इसी फंक्शन में, तो बच्चों माइनस वन आ रहा है तो कितनी भी बार पुट करोगे तो माइनस वन ही आएगा, चाहे तीन बार नहीं, इसको आप दस बार निकालिए, आपका आंसर हमेशा माइनस वन आने वाला है। क्लियर। चलते हैं आगे, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 69 के बारे में।
वाओ, क्या करना है हमें, डिफरेंशिएशन। देखो बच्चों डिफरेंशिएशन करते हैं, आप सबका फेवरेट टॉपिक बराबर वन, ठीक है। क्या करें, लॉग ले लीजिए बच्चों दोनों साइड, तो एल एन एक्स की power y plus L N Y की पावर x बराबर एल एन वन, ठीक है। पावर को बाहर निकाल लीजिए, y into L N x plus x into L N y बराबर एल एन वन कितना होता है, जीरो, ठीक है। कर दीजिए differentiate both side with respect to x, तो y का d y by d x into x और y देखो दोनों को वन वन पुट करना है, तो यहाँ log वन की वैल्यू जीरो होती है बच्चों, क्लियर। अगली बार किसका करना है, y की वैल्यू वन और log x का वन अपॉन x, x की वैल्यू वन, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, x का करेंगे तो log x का one log y log one, log one की वैल्यू होती है बच्चों फिर से जीरो। फिर आगे चलते हैं बच्चों, x की वैल्यू वन इंटू log y का वन अपॉन y, y की value one into d y by d x बराबर कितना है, जीरो। तो देखो बच्चों ये हो गया जीरो, ये हो गया जीरो, यहाँ वन, यहाँ d y by d x, तो d y by d x बराबर कितना आ गया, माइनस वन आ गया है बच्चों। और यही है आपका आंसर, बिल्कुल दे रखा है बच्चों आपको कहां पर, पहले ऑप्शन के अंदर, ठीक है। तो d y by d x eight point one comma one कितना आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, क्लियर है। चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी के बारे में। क्या करना है देखो बच्चों, इसको डिफ्रेंशिएट करना है again at x equal to one. तो देखो बच्चों यहाँ पर क्या करेंगे हम, यहाँ पर हम बात करेंगे तो सबसे पहले तो करते हैं बच्चों क्या, इसमें log लेते हैं दोनों साइड, ठीक है ना, ताकि थोड़ा आसान रहे। log y बराबर ln of x to the power x की पावर x, पहले तो ये x बाहर आएगा और ये बन जाएगा बच्चों x into L N of x की पावर x। फिर से बच्चों ये x भी क्या आएगा आपके पास में बाहर, ठीक है। तो ये x भी जब बाहर आएगा तो बाहर कितना हो जाएगा, x square हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये भी इसकी किस में है बच्चों, पावर के अंदर है। और या आप इसको डायरेक्ट भी अगर करें, ठीक है, तो डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं कि ln of x to the power x, ठीक है, क्योंकि आपने इसका log ले लिया। अब जो log के अंदर आर्ग्यूमेंट पीछे से बचा है वो भी कितना है x, तो इस x को भी बाहर निकाल सकते हो आप। सो ln y बराबर आ गया x square into L N x. अब आपको क्या करना है बच्चों, इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो बड़े ही आसानी के साथ one by y into d y by d x बराबर एक्स स्क्वायर का करोगे तो two x into L N x plus L N x का करोगे तो वन अपॉन एक्स। इसमें पुट कर दीजिए एक्स और वाई दोनों को वन वन, क्योंकि जब एक्स वन होगा तो वाई भी आएगा बच्चों वन की पावर वन, that is one, ठीक है। तो वन पुट करोगे तो d y by d x बराबर, देखो बच्चों यहां वन पुट करोगे तो ये टर्म तो क्या आ गई जीरो, और ये जीरो हो गई, प्लस क्यों? क्योंकि लॉग वन जीरो होता है, यहाँ वन पुट करो कितना आएगा वन, तो यही होगा बच्चों आपका answer. D y by d x का मान कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। क्लियर है? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 71 की ओर। क्या है 71 कि greatest integer of x plus one, ठीक है ना, आ, इसके बारे में आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें से सही होगा। तो x equal to minus three point five पर ये कितना होगा बच्चों, minus three point five plus one greatest integer के अंदर, so that is minus two point five. और थोड़ी देर पहले हमने बात की थी एक क्वेश्चन के अंदर कि डेसिमल पर ग्रेटेस्ट इंटीजर का डिफरेंशिएशन क्या करता है, एग्जिस्ट करता है, और वहां पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन आती है, इसलिए dy by D x की वैल्यू क्या होती है हमेशा जीरो होती है। आपसे यही पूछा है what is the derivative of y with respect to x at the point x equal to 3.5। हाँ, अगर 3.5 की जगह कोई इंटीजर होता तो फिर वहां पर डज नॉट एग्जिस्ट आता, बट यहाँ पर तो एग्जिस्ट करेगा, that is zero. Decimal पर ग्रेटेस्ट इंटीजर का अवकलज भी एग्जिस्ट करता है और उसकी कंटिन्यूटी भी एग्जिस्ट करती है। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 72 के अंदर। 72 क्या कह रहे हैं देखो हमें, अच्छा इस डिफरेंशियल इक्वेशंस के थ्रू आपको बच्चों y of 1 निकालना है। देखो बड़ा ही आसान है, y को नीचे ले आइए तो इधर बचेगा ln five, दोनों साइड इंटीग्रेट करोगे तो ln five बराबर ln five, अच्छा dx इधर आ जाएगा, so that is x plus ln c, या सीधा c भी ले सकते हो आप चाहो तो, ठीक है, ln c लिख लीजिए, ठीक है ना। अब देखो आपको दे रखा है y of zero will be five, means जब x zero है तो ये जीरो हो जाएगा, तो ये है ln five और प्लस ln c, तो यहां से c की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों, ln five आ जाएगी, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा है, y of one, y of one के बारे में बात करें तो x को वन पुट करेंगे इसमें, तो ln y बराबर ln five plus ln c, तो यहां से कितना आएगा, यहां से आएगा ln y बराबर ln c five, तो ln तो हट जाएगा, तो y बराबर आ जाएगा फाइव सी, और c की वैल्यू अपन निकाल चुके हैं that is ln five, इसको पुट कर दीजिए, सो y बराबर आ जाएगा फाइव इंटू एल एन फाइव। कब, जब x की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी। ऐसा है ऑप्शन, बिल्कुल है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन जो कि आपका सही आंसर है यहाँ पर। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर कौन सा, 73। सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो अपने को बच्चों, 10 की power x that is a exponential function, ठीक है, जिसका ग्राफ बच्चों कुछ ऐसा होता है, हम सबको पता है, ठीक है, एक्सपोनेंशियल ग्राफ ऐसा होता है जब बेस एक से बड़ा हो। इसके बारे में बताना है बच्चों। इसकी डोमेन देखो बच्चों, डोमेन यहां से लेकर के यहां तक, इस गांव से लेके उस गांव तक, मींस माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा क्या कह रहा है, इट इज कंटिन्यूअस फंक्शन, बिल्कुल है बच्चों ये कंटिन्यूअस, देखो कहीं नहीं टूट रहा है, यहां से शुरू हुआ इधर आ गया, तो this is a continuous function. ये बात भी बच्चों बिल्कुल सही है। This is differentiable at x equal to zero. बच्चों जब तक कहीं पर भी कोई जंप ना लगे तब तक डिफरेंशिएबल होता है। इसमें तो अगर यहां से बैठोगे तो सीधी फ्लाइट पकड़ के यहां पहुंचोगे, इसलिए ये कहीं पर भी आपका जीरो नहीं होगा, ठीक है, मीन्स कहीं पर भी डज नॉट एग्जिस्ट नहीं होगा, दैट मीन्स हमेशा डिफरेंशिएबल होगा, तो x इक्वल टू जीरो पर भी डिफरेंशिएबल है। तो बच्चों सभी ऑप्शन सही है, A B and C all are correct. Clear? चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 74 के बारे में। बच्चों ये लिमिट निकालनी है, x cube divide by cosec x square. एक काम करते हैं बच्चों, एक्स क्यूब डिवाइड बाई नीचे ले आए, साइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब एक काम करें, इसमें से एक एक्स को बाहर निकाल दे तो पीछे बचेगा x divide by sine x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब इसमें लिमिट पुट कर दो, लिमिट एक्स टेंडिंग टू जीरो पर ये तो जीरो होगा, और x अपॉन साइन एक्स की लिमिट अपने को पता है कितनी होती है, वन, लेकिन जीरो इंटू वन का स्क्वायर तो हमेशा जीरो ही होगा, और जीरो होगा तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, पहला ऑप्शन। सही बात है। चले आगे, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 75। बच्चों इसमें लिमिट निकालनी है, एक काम करें एल एच रूल हमारा ब्रह्मास्त्र यूज कर लेते हैं, zero by zero form. X cube का differentiation three x square minus one का जीरो, और रूट एक्स का one upon two root x minus one का जीरो। अब वन पुट करेंगे तो बच्चों डज नॉट एग्जिस्ट नहीं आएगा, क्या आएगा सीधा answer three divide by one by two that is six. ऐसा है ऑप्शन, बिल्कुल है बच्चों, six will be the correct answer. ठीक है, चले आगे, चलिए देखते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है 76। क्या कह रहा है बच्चों, which one of the following interval in the function is decreasing. बच्चों फंक्शन डिक्रीजिंग कहां होता है, जहां पर f dash x will be less than zero. F dash x negative कहां है बच्चों, इसको डिफरेंशिएट करो, three x square three cancel out, minus fourteen x by two that is minus seven x और प्लस सिक्स, ये लेस देन जीरो होना चाहिए, और ये लेस देन जीरो होने का मतलब x minus one into x minus six, इसको फैक्टराइज कर लीजिए बच्चों, तो यहां से आपको पता चलेगा कि एक से लेकर के छह के बीच में कैसी है ये इनइक्वलिटी, नेगेटिव, जब x वन से सिक्स के बीच में, ऐसा है ऑप्शन बच्चों सेकंड, जो कि आपका सही आंसर है। ठीक है, चलते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 77। क्या कह रहा है, the derivative of this function vanishes at x equal to 2। देखो बच्चों, सिर्फ आपको ये बात कही गई है कि इसका डेरिवेटिव x equal to 2 पर क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। तो चलिए बच्चों अपन इसका डेरिवेटिव x equal to 2 पर जीरो करें तो आएगा minus m by x square plus two n बराबर जीरो। कहां पर, x बराबर 2 पर। So minus m by four plus two n बराबर जीरो। ठीक है, इसको एलसीएम लेते हैं तो हमें मिलेगा एट एन माइनस एम बराबर जीरो। लेकिन बच्चों अपने से एट एन प्लस एम पूछा है और अपने को सिर्फ एक ही कंडीशन दी है, इसका मतलब ये हुआ कि अपन m plus eight n can not be determined, इसको कभी अपन कैलकुलेट नहीं कर सकते। ठीक है, तो चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि जब तक आपके पास में दो वेरिएबल में दो इक्वेशन ना हो तब तक आप उसको सॉल्व नहीं कर सकते। क्लियर? चलिए चलते हैं आगे, बात करते हैं बच्चों 78 के बारे में। 78 क्या कह रहा है बच्चों, फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर इसका एरिया कितना होगा। बच्चों अपन सबको पता है y बराबर x cube का ग्राफ ऐसा और y बराबर x का ग्राफ ऐसा, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये एरिया होगा इन दोनों का। यहाँ पर ये पॉइंट जीरो जीरो और ये पॉइंट होता है वन वन, जब दोबारा ये क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो एक काम करते हैं ना बच्चों, जीरो से वन में ये एरिया निकाल लेते हैं, ऊपर वाला कर्व पहले और नीचे वाला कर्व बाद में, upper curve minus lower curve into d x. करें कैलकुलेट, कितना आ रहा है देखे, x square by two minus x की पावर फोर डिवाइड बाई फोर, इसमें लिमिट पुट कर दीजिए जीरो से वन तक, कितना आएगा one by two minus one by four, LCM लोगे four two minus one that is one by four, और वन बाई फोर कौन सा ऑप्शन है बच्चों, सेकंड ऑप्शन जो कि आपका सही आंसर है। ठीक है, चले आगे क्वेश्चन नंबर 79 के बारे में बात करते हैं बच्चों। 79 क्या कह रहा है कि एक्स वाई बराबर ये है, then minimum value of x plus y. देखो बच्चों एक्स और वाई नेचुरल नंबर है, means positive, x plus y की वैल्यू निकालनी है और एक्स वाई की वैल्यू पूछी है, तो एक इनइक्वलिटी जो होती है हमारी arithmetic mean will be greater than equal to geometric mean, उसको यहाँ पर अप्लाई करते हैं। देखिए बच्चों कितना आ रहा है, तो यहां से मिलेगा अपने को x plus y will be greater than और equal to two time root x y, root x y की वैल्यू दे रखी है अपने को बच्चों फोर टू टू फाइव, और ये आप सबको पता होगा, नहीं पता है तो इसको कैलकुलेट कीजिए स्क्वायर रूट को लॉन्ग डिवीजन मेथड से, तो आपको मिलेगा 65, तो 65 इंटू टू होता है 130। सो x plus Y का जो न्यूनतम मान है वो आ जाएगा आपका 130। क्लियर?
चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 80 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 80 क्या कह रहा है देखो, what does the equation represent, ये इक्वेशन किसे रिप्रेजेंट करती है। तो चलिए देखते हैं कि ये इक्वेशन किस चीज को रिप्रेजेंट कर रही है। ठीक है, तो यहां से आएगा बच्चों d y upon y minus d x divide by x, लेकिन 2 है बच्चों मल्टीप्लीकेशन में इक्वल टू 0, वेरिएबल सेपरेट कर लीजिए। क्या मिलेगा, एल एन वाई बराबर 2 time L N x square plus L N C, L N, two L N x plus L N C, 2 को ऊपर ले गए तो y बराबर आ गया बच्चों एक्स स्क्वायर सी या y बराबर सी एक्स स्क्वायर। हम सबको पता है बच्चों ये किस चीज का इक्वेशन है, ये एक पैराबोला के कुल का इक्वेशन है, ठीक है ना, फैमिली ऑफ द पैराबोला। ठीक है, पैराबोला की बहुत सी फैमिलीज बन सकती है इसकी हेल्प से, ठीक है ना, ऊपर की तरफ नीचे की तरफ, ठीक है ना, इस टाइप से। ठीक है, जैसे जैसे सी चेंज होगा और वैसे वैसे आपके पैराबोला यहाँ पर क्या हो सकते हैं बच्चों, चेंज हो सकते हैं। क्लियर है, तो ये था आपके, अ, क्वेश्चन नंबर 80। ठीक, clear।
Hello students, myself Kamal Singh, team maths CLC। तो NDA के पेपर फर्स्ट के 2022 के पेपर का सॉल्यूशन देखें मैथ्स में। तो क्वेश्चन नंबर 81 से 120 तक का पेपर मतलब क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस करेंगे। तो पहला 81 क्वेश्चन है आपका, if the points with coordinates, ये कोऑर्डिनेट्स हैं minus five zero, five p square ten p and five q square ten q are collinear, then what is the value of P Q where P is not equal to Q. तो अगर ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है then area of triangle formed by them will be equal to zero. तो देखो अपने एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या करते हैं, इक्वल टू जीरो, ठीक है। So area of triangle that will be given by in determinant form, determinant form में, ठीक है। So this is one minus five zero one five p square ten p and one five q square and ten q. Okay, यहां से क्या कॉमन है, फाइव कॉमन है, यहां से टेन कॉमन ले लो। सो ये किस फॉर्म में बन जाएगा आपके पास में, determinant one minus one zero, so one p square, यहाँ पे p, so one q square q, इस फॉर्म में आ गया। अब इसको एक्सपेंड कर लेते हैं अपने। तो देखो पहले क्या आएगा आपके पास में, p square q minus q square p, इस फॉर्म में आ रहा है। सो So this will be here q minus p. So plus 1 q minus p equal to 0. तो इसमें से कॉमन क्या है, पी क्यू कॉमन है। सो पी क्यू कॉमन है तो आपके पास में क्या आ रहा है यहाँ पे p minus q, p minus q, this you can write down p minus q equal to 0. So p minus q तो आपका इक्वल टू 0 हो नहीं सकता, it is given to you. So PQ is equal to we have here 1. So PQ is equal to 1. Answer to this question we have third option. Okay. So next question. So what is the equation of the straight line which passes through the point 1 minus 2 and cuts off and cuts off equal intercept from the axis? जो कोऑर्डिनेट एक्सिस पे इक्वल इंटरसेप्ट कट करती है, तो लाइन का इक्वेशन देखो आपके पास में, this is a a. So what is the equation of this line? X plus y is equal to a, ये लाइन होगा। So it passes through which point? 1 minus 2. तो यहाँ पे 1 माइनस 2 रखेंगे तो क्या आएगा, 1 minus 2 is equal to a. So what is a? A is equal to minus 1. So what is the line which passes through this point 1 minus 2 and makes the equal intercept on both the coordinate axes? तो क्या आएगा आपके पास में minus 1, this is x plus 1, x plus y plus 1 is equal to 0. So answer to this question we have third option. So next question, what is the equation of the circle which touches, which touches, which touches both the axes in first quadrant? दोनों axis को टच करता है ना, ठीक है। So in the first quadrant, so and the line y minus 2 is equal to 0. So very simple. तो देखो line y is equal to 2, ये हो गया, क्लियर है। The circle which touches both the coordinate axis and also line y is equal to 2. So diameter of the circle we have the 2. So radius क्या होगा इसका 1 1. Radius is 1. So what is the center? Center is 1 1. So what is the equation of the circle? X minus 1 whole square y minus 1 whole square is equal to 1. Radius of the circle we have 1. So after simplify we have the equation of circle x square minus x square plus y square minus 2x minus 2y plus 1 is equal to 0. So answer to this question we have, so x square plus y square minus 2x minus 2y plus 1 is equal to third option. Okay, next question. तो next question है 84 में देखें क्या है, what is the equation of the parabola with focus minus three comma zero and directrix is, directrix क्या है, यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स है So this is directrix. X minus 3 is equal to 0. Very simple. तो देखो आपके पास है focus you are given minus three comma zero. So आपके पास में what is the vertex of the parabola? 0 0. So this is x is equal to 3. Okay, so midpoint of x is equal to 3 and minus 3 comma 0, that is 0 0. Okay, so parabola will be of this form. So ये फोकस हो गया आपके पास में minus three comma zero. Okay, so distance between the focus and vertex is 3. So what is the equation of the parabola? So this is in the negative direction of the x-axis. So equation of the parabola will be y square 4 minus 4ax. What is a? A is minus 3. So minus 12x. So equation to this parabola we have y square is equal to minus 12x. Answer to this question, fourth option. Next question. So what is the distance between the foci of the ellipse? X square plus 2y square is equal to 1. So distance between the foci of the ellipse you have to find out. तो देखो अब इसमें so ellipse क्या है आपके पास में x square plus 2y square is equal to 1. So we have x square upon 1 plus y square upon 1 upon 2 is equal to 1. So इसकी eccentricity देखो, what is eccentricity we have? Eccentricity of the ellipse we have 1 minus, so b square upon a square. तो ये आपके पास है 1 minus 1 upon 2. Okay, so this we have 1 upon root 2. इस फॉर्म में आ गया. So distance between both the foci, you know what is a? A is 1. So distance between foci क्या होता है आपके पास में? Between foci, that is 2AE, 2AE. So what is A? A is 1. Here we have so 2 upon root 2. So this is root 2. So answer to this question we have second option. Next question. तो next question में देखें, let A B C be the lengths of the sides BC, CA, AB respectively of the triangle ABC. P is the perimeter and Q is the area of the triangle. Then what is this relation equal to? ये relation किसके बराबर आएगा? तो देखो आपके पास में triangle क्या है? This is ABC. Okay, so ये साइड आपके पास में इधर A, this is B, this is C. So perimeter is we have here A plus B plus C. Okay, so you know P by 2 P by 2 is equal to we have S, half of the perimeter is equal to small s k. So tan A by 2, you know, in the triangle by solution of triangle, so we have delta upon S, S minus A, ये रिलेशन होता है आपके पास में। तो यहाँ पे आप क्या S की वैल्यू डालें, तो S की value, so area of the triangle that is given to you in the term of Q, Q के टर्म में दिया हुआ ना, सो इसको Q लिखें, Q। सो यहाँ पे आप क्या करोगे, इसकी P by two and this is P by two minus A, okay. इसको जब सिंप्लीफाई करोगे 4 ऊपर चला जाएगा, तो इधर क्या आ रहा है आपके पास है P, P minus two A tan A by two is equal to four Q. So answer to this question we have the fourth option. Okay, so next question. So a straight line passes through the point of intersection of the these two lines, point of इनके point of intersection, and it cuts the equal intercept in fourth quadrant. Fourth quadrant में equal intercept cut करती है. So then sum of the absolute values of the intercepts. तो you have to find out this sum of the absolute values of the intercept, sum of the absolute values of the intercepts, ये find out करना है। तो आपके पास में पहले इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लो लाइंस का ना, दोनों का। तो देखो क्या आता है आपके पास में, x plus two y plus two equal to zero, clear है। तो इसको अपने 2 से मल्टीप्लाई कर लें, कोफिशिएंट सेम बना लेते हैं। तो आपके पास में two x plus four y plus four equal to zero, okay. So two x minus three y minus three is equal to zero. So subtracting these two we have y 7y plus 7, so this is y is equal to minus 1. तो y की वैल्यू माइनस वन मिल गई, यहाँ रखोगे तो x is equal to 0. So that line passing through which point, minus 1 comma 0, इससे पास हो रही है, and which makes the equal intercept, it, it means that makes the 45 degree angle with the x-axis. So this point is 0 minus 1. Okay, so cuts off equal intercept in fourth quadrant. Fourth quadrant में equal intercept, this is also 1, this is 1, but this is minus 1, this is 1. So you have to take the sum of the absolute values of the intercepts. So what will the their sum of their absolute value? That will be 2. Okay. So answer to this question we have first option. Next question.
सो 88 में देखें, under which one of the following conditions are lines ax plus by plus c is equal to 0 and bx plus ay plus c is equal to 0 are parallel. तो किस कंडीशन के लिए ये लाइंस क्या पैरेलल होंगी? ओके, तो देखो for parallel lines you must have the A one. तो पैरेलल लाइंस के लिए क्या कंडीशन होती है? A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. ये this is the condition for the two lines to be parallel. So यहाँ पे what is a A one, this is A, and what is A two, that is B, this is B upon A, that is 1. So इसकी वैल्यू आपके पास में 1 के इक्वल नहीं आनी चाहिए। If you take the A is equal to B, so A is equal to B, that will be equal to 1. Okay, so this becomes the lines becomes coincident. तो आपके पास में किस कंडीशन में this will not be, this not will be equal to 1. तो अगर अपने देखो a is a plus b is equal to क्या करते हैं, इक्वल टू 0 लेते हैं, तो b is equal to minus a. If you put b is equal to minus a here, you will get here minus 1 minus 1, that is not equal to 1. Clear है? अगर a is equal to b लेते हैं, a is equal to b लेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, तो lines will be coincident. So this is equal to 1, this is equal to 1. Clear है? Then lines become coincident. अब इसमें देखो आपके पास में ये इसमें इस थर्ड ऑप्शन में आपके पास में क्या दोनों कंडीशंस आ रही हैं, a is equal to b and a plus b. तो दोनों में इसमें देखो अगर a plus b भी इक्वल टू 0 और a minus b is equal to 0, so दोनों के लिए ट्रू करोगे तो आपके पास में ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करेगी, क्योंकि a is equal to b पे ये आपके पास में लाइंस क्या हो जाएंगी, कोइंसिडेंट होंगी। So this answer can not be possible, so this is not true. So if you take a plus b is equal to 0, so in that case this is minus 1 minus 1. Okay, so which option is correct here? So second option. Okay, next question. So what is the equation of the locus of the midpoint of line segment obtained by cutting the line x plus y is equal to p by the coordinate axis? तो ये लाइन आपके पास में x plus y is equal to p, which will meet the coordinate axis in this way, whose slope is minus 1. So this is P, intercept made by the this line on both the coordinates is same. Okay, so you have to find out the locus of the midpoint of So इसका मिड पॉइंट क्या लेट कर लेते हैं अपने h comma k. Okay, so this will be here P. So P is equal to, अगर इसका coordinate this is P comma 0, so P is equal to 2h आएगा आपके पास में। Okay, P and this is 0 comma P. So in both the cases if you apply the section formula, mid midpoint formula, so P is equal to 2h and P is, is, is equal to 2k. So both are equal, 2h is equal to 2k. So what is the locus of midpoint of the intercepted part of the line between the coordinate axis, that is x is equal to y. Okay. So answer to this question we have first option. Okay, next question. So if the point xy is equidistant from the point 2a0 and 0 3a, so where a greater than 0, then which one of the following is correct? Okay, तो अगर क्या है आपके पास में कोई पॉइंट इन दोनों पॉइंट से क्या इक्विडिस्टेंस पे रहता है, so that point you can take the perpendicular bisector of the line segment joining the these two points, that will give the locus of those points which are equidistant from these two points. देखो आपके पास में इधर ये 2a comma 0, ये 0 comma 3. What is the midpoint? Midpoint क्या आ गया इसका आपके पास में? Here we have a and 3a by 2. इसका स्लोप ले लो आपके पास में, स्लोप क्या है? तो slope is we have here, so 3 by 2, so this is 3 minus 3 by 2 minus 3 by 2. तो इसका स्लोप क्या आएगा आपके पास में? That is 2 by 3. Okay, perpendicular to this line, इसका परपेंडिकुलर हो गया ना। तो अपने को अब क्या करना है, equation of the line passing through this point and having slope 2 by 3, so y minus 3a by 2 is equal to 2 by 3 x minus a. इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो ये आपके पास में क्या आ रहा है देखो इसमें, so we have 6y and minus 9a, इधर आपके पास में 2 से जाएगा तो ये 4x and minus 4a. Okay, तो इसको सिंप्लीफाई करके लिखा 4x minus 6y plus 5a. So this is the locus of the those points which are equidistant from the these two points, which will be the perpendicular bisector of the line segment joining the these two points. Okay, तो answer to this question भी है तो थर्ड ऑप्शन. तो answer to 90 question भी है थर्ड ऑप्शन. तो next question, The plane 6x plus ky plus 3z minus 12 is equal to 0, where k not equal to 0 meets the coordinate axis at point A, B and C respectively. The equation of this sphere passing through the origin and point A, B, C. Clear है? तो ये that plane also passing through the these three points A, B, C. तो ऐसा है ना आपके पास में, देखो इस तरीके से है, ये प्लेन है, ठीक है, किस पॉइंट से पास हो रहा है? A B C. This is x axis, this is y axis, z axis. So there is a also a sphere which also points the passes through the A, B, C and origin. तो इस तरीके से स्फीयर आएगा ये वाला, ओके। तो अब अपने को sphere intersect the x axis. So what are the coordinates of point A? Put here y and z is equal to 0. So y और z is equal to 0 put करोगे, so here you will get x is equal to 0 and x is equal to 2. So its coordinates are 2 0 0. Okay. So when the sphere intersect the y axis, so put x and z is equal to 0. तो x और z को जब पूरा equal to 0 किया तो इसके coordinate आपके पास में आ जाएंगे 0 3 0. And similarly when it intersect the z axis, so put here x and y equal to 0. So we have z square minus 4z. So what are the coordinates of this? 0 0 4. So we have these three points A, B, C where this sphere intersects the all the three coordinate axes. Ab now this plane passing through all these three points, तो ये तीनों पॉइंट्स क्या इस प्लेन को सेटिस्फाई करेंगे, so you will get the value of k. तो देखो अब इसमें अपने क्या सिंपल क्या है, k की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो ये पॉइंट रख लो 0 3 0. सो इसमें रखा तो 0 plus 3k and minus 12 यही आएगा। ओके, तो z is we have 0, so k is equal to we have 4. So answer to this question we have value of k is 4. तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट में देखो P is the perpendicular distance from the center of the sphere to the plane, then which one of the following is correct? तो k की वैल्यू हमने 4 निकाली थी, ठीक है ना। So P is the perpendicular distance from the center of the sphere. So center of the sphere is we have here, so that is 1, 3 by 2 and 2. This is the center of the sphere. And now In previous question we have found there the value of k is 4. तो आपके पास में equation of the plane, so that is 4y plus 3z minus 12 equal to 0. Okay, so अब इसमें perpendicular distance of the center of the sphere from this plane, तो that is we have P, P के, तो इसमें आप रखेंगे तो क्या आता है आपके पास में देखो, तो 6 एंड दिस वी हैव यहाँ पे 6 and plus 6 minus 12. Okay, so under root में तो 6 square plus 4 square and 3 square यही आएगा। तो इसको आप सिंप्लीफाई करें तो इधर आपके पास में this we have 6 upon so 36 and 25 roots 61. Okay, अगर आप इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो इसको जस्ट निकालते हैं तो that will be approximate equal to what we have 0.77, ये इसके इक्वल आएगा। सो 0.77 lies in which interval, तो कौन से इंटरवल में लाई कर रहा है यहाँ पे, सो सेकंड ऑप्शन। ओके, तो answer to this question we have the second option. Next question, अब इसमें देखो the plane 6x plus ky, तो plane 6x plus ky plus 3z minus 12 where k not equal to 0 meets the coordinate axis, वो है ही है आपके पास में। So what is the equation of the line through the origin and center of the sphere? तो center of the sphere we have 1, 3 by 2 and 2. Clear है? So line passing through the what? Origin. So in symmetrical form the equation of the line that is passing through the origin, clear है, and also passing through the center of the, so what are the direction ratio of the line? So x upon 1 minus 0 and y upon 3 upon 2 minus 0 and z upon 2 minus 0 इस फॉर्म में। तो इसको देखो आप क्या है एलसीएम ले लेते हैं तो क्या आ रहा है आपके पास में x, here we have 2 y upon 3 and this is z upon 2. So LCM we have here 6, तो अपने 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 6 से मल्टीप्लाई करोगे तो what do we get here, तो 6 से मल्टीप्लाई करोगे 6x, यहाँ पे कितना आएगा 4y and here you we have 3z. So what is the equation of the line, that is the 6x plus 4y, uh, 6x is equal to 4y is equal to 3z. So answer to this question we have fourth one. Okay, so next question.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन में let the plane two x upon k plus two y upon three plus z upon three is equal to two pass through the this points, this point से पास कर रहा है, ठीक है। So what are the direction ratio, ratio of the normal to the normal of it to the plane. तो सिंपली आपके पास में इस पॉइंट से जब पास करेगा प्लेन तो इसमें रखें तो क्या आ रहा है आपके पास में four upon k and that is six, six upon three that is two and minus six that is minus two is equal to two. Okay, so k is equal to we have here two, k की वैल्यू हमारे पास में टू आ गई। So what is the equation of the plane? So we have x plus two by three y and z upon three is equal to two. तो यहां से एलसीएम ले लें, three x plus two y and plus z is equal to six. Okay, so what are the direction ratio of the normal to the plane we have? यहां से direction ratio of the normal to the plane will be the coefficient of x, y, z in the given plane. So this, these are the three, two, one. Okay, so answer to this question we have first one. Next question. So next question में if 4i plus j minus 3k and p I plus qj minus 2k are collinear, so then what are the possible values of the, if these two vectors are collinear, so one vector will be expressed in terms of the other with scalar multiple. तो एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर के टर्म्स में एक्सप्रेस करेंगे equal to each other with scalar multiple. तो देखो दोनों कोलिनियर है तो क्या आएगा आपके पास में four i plus j minus three k lambda P I plus Q J minus two k. Okay, तो यहां से आप k के कोएफिशिएंट को जब कंपेयर करोगे तो भी है minus three minus two lambda. So what is the lambda? Lambda is equal to three by two. अब लैम्डा की वैल्यू यहां रखेंगे, so comparing the value of i cap, comparing the coefficient of i cap, so we have four, so this is three by two into p. So we have, so p is equal to eight by three, p is equal to eight by three. P की वैल्यू अपने पास में एट अपॉन थ्री आ गई। तो similarly comparing the coefficient of j cap, तो जे कैप के कोएफिशिएंट कंपेयर करोगे तो आपके पास में क्या आ रहा है वन, यहां से लैम्डा की वैल्यू कितनी है three by two, so three by two k. So we have this is q is equal to two by three. So which option is correct here? So third option. So next question.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें आपके पास, if a vector, b vector, c vector are the position vector of the vertices A, B, C respectively of a triangle ABC and G is the centroid, okay, the, then triangle of the triangle. So then what is the AG vector? So PV of G will be PV of G क्या आएगा आपके पास में, A vector plus B vector plus C vector upon 3. Now what is will the AG vector? AG vector is nothing, this is PV of G minus PV of A. Okay, इस फॉर्म में रहेगा। तो PV of G भी है A vector plus B vector plus C vector upon 3 minus, so PV of A. So this we have A vector plus B vector minus 2A vector upon 3. So this is AG vector. So answer to this question we have third option. Next question. अब देखो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, consider the following statement, dot product over vector addition is distributive. If we take the three vectors A vector, B vector, C vector, so, so A vector dot B vector plus C vector. So this is follow the this dot product of two vectors always obey the rule of distributive law. Okay, so over addition, so A vector dot B vector and A vector dot C vector. So this is true. Okay, so in case of the cross product, cross product vector, well, cross product over the vector addition is distributive. So similarly this is also true, A vector cross B vector plus C vector. So this you can write on A vector cross B vector plus A vector cross C vector. इस तरीके से तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करता है। So cross product of the two vectors. तो सिमिलरली क्या है, यहाँ पे देखो cross product of the vector is associative, this is not true. So A vector cross B vector cross C vector. So this is the vector lying in the plane of B vector and C vector. So this can never be equal to A vector cross B vector cross C vector. Why? Because this vector lies in the plane of A vector and B vector. So they are different. Clear है? So this third statement is we have not true. So this is not possible. So which option is correct here? So third option, A and B are correct only. Next question.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन में let a vector, b vector, c vector be the three non-zero vectors such that the a vector cross b vector is equal to c vector. Consider the following statements. So from the these cross product of the two vectors, so we conclude that the c vector is perpendicular to the plane containing a vector, b vector. तो वेक्टर c है जो आपके पास में उस प्लेन के परपेंडिकुलर होगा जिसमें a vector और b vector है। तो c vector तो आपका यूनिक हो गया ना, when a vector and b vector are given. Okay, अगर आपके पास में a vector given है, a vector, अब इसमें देखो a vector is unique, a vector क्या यूनिक होगा if b vector and c vector, if the position of, देखो now cross product of the these two vector we have c vector, c तो हमेशा यूनिक रहेगा। अगर b a vector की अपने क्या है, a vector की ऐसे, this is b है a vector, so a vector की अपने पोजीशन चेंज कर सकते हैं, this is not remains unique, ये यूनिक नहीं रहता। देखो अगर अपने ऐसे कर दें, so here we have a vector having the different directions, but in their cross product will be here c vector, that will be the unique. अब इस केस में भी आपके पास में क्या रहेगा, that is unique, ठीक है, c vector will be unique. अब इसमें कंडीशन मतलब कंक्लूजन क्या निकला, a vector यूनिक नहीं रहेगा, कब, when if b vector and c vector, b vector and c vector are given. तो यहाँ पे आपके पास में a vector ये भी हो सकता है, ये भी, that is not unique, you may have the different a vectors here, many a vectors there. So first this A is not correct. तो c vector is unique, a vector and b vector lying in this plane, their cross product is the unique, that is c vector. So which option is correct here we have? So this is second one, so second only. Answer to this question we have second option. Next question, a vector and b vector be the two unit vectors such that the a vector minus b vector, modulus of a vector minus b vector less than 2. ठीक है, if 2 theta is the angle between the a vector and b vector, then which of the following is correct? So taking square, इनका स्क्वायरिंग कर लो, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो आपके पास में these are the unit vector, both are unit vector. Squaring we have, squaring करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में, this 4, this we have 2 minus 2, so angle between a vector b vector is 2 theta, so this is cos 2 theta less than 4. Okay, so 2 common यहाँ से, 2 common, 1 minus cos 2 theta, So this you can write down 2 sin square theta less than 4, ये 4. So sin square theta is less than 1, तो sin theta कहां से कहां तक वेरी करेगा? From minus 1 to 1. So which option is correct here? We have fourth option. Okay, next question. Next question है, 2 digits out of 1, 2, 3, 4 are selected at random and multiplied together. So what is the probability that the last digit in the product appears as a 0? So you know the for the last digit to be 0, so you must require here we have either, either 2 and 5 or 4 and 5. So you have the there are the two cases. तो M में आपके पास में देखो M में क्या क्या आपके पास में पॉसिबिलिटी है आपके पास में। So what are the here favourable cases? Here we have 2 5 and 4 5, इस तरीके से हुआ। So how many number of elements are there in M? That is 2, and N we have here 5 C 2. So what is the probability? We have M upon N. So कितने आपके पास में यहाँ पे दो हैं, so ये आपके पास है 2 upon 10. So answer to this question we have 1 upon 5. Okay, the next question, the frequency curve assuming unimodal corresponding to the data obtained in an experiment is skewed to the left. So what is the conclusion can be drawn from the curve? So for the skewed to the left, clear? So then what type of the graph will be there for the distribution? So graph for the distribution will be given as, इस टाइप का ग्राफ रहेगा आपके पास में when it is skewed to the left. So इस टाइप का ग्राफ रहेगा ये इस टाइप से। तो इधर का पोर्शन क्या होगा आपके पास में ज्यादा होगा, स्क्यूड मतलब इधर की तरफ आपके पास में this will have the large area, it is the distribution is skewed to the left. So this is x axis and this is y axis. Okay, so this is corresponding to this, this is F and this is X. So we have this is mode, ये मोड मिलेगा। So median always lies in between mode and mean. So ये आपके पास में यहाँ पे क्या आएगा, मीडियन। सो इधर मीडियन, सो here भी है मीन, ये मीन मिलेगा आपको, ठीक है। इधर ये मीडियन हो गया, Okay, so now mode is more than what? Here we have mode is greater than what? Median, and this is greater than what? Mean. So which option is correct here? Fourth option. Next question. So next question में the variance of the five positive, the variance of the five positive observations is 3.6. If the four observations are 2, 2, 4, 5, so then what is the remaining observation? तो आपके पास में you are given the here four observation, चार ऑब्जर्वेशंस आपको मिला यहाँ पे, तो फिफ्थ ऑब्जर्वेशन अपने एक्स लेट कर लेते हैं। Okay, so here we have variance is 3.6। तो देखो वेरिएंस किसके इक्वल आएगा आपके पास में यहाँ पे, so variance is given by so 2 square, 2 square, 4 square, 5 square and x square. Okay, so upon में 5, so minus, so here we have sum there will be here 9, 13, 13 plus x whole square upon इनका अपने को मीन लेना है, so this will be upon here 25, यहाँ पे 25 रहेगा, सॉरी 25 तो बाहर ले लें यहाँ पे, तो ये 25 बाहर आ जाएगा। तो इधर देखो आपके पास में ये किस फॉर्म में बन गया, this is 3.6। So here we have, so this is 25, 16, 41, 41 and this is 8, 49 plus x square. So इसको सिंप्लीफाई कर लें अब अपने, तो इसका ये 5 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, इधर क्या आएगा 25। ओके, सो ये आपके पास में इधर, so 13 plus x whole square. Okay, तो अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे आपके पास में कितना आ रहा है ये, तो this will be here, so 90, this is 90। Okay, इसको मल्टीप्लाई किया तो आपके पास में 45 एंड 20, 20 एंड 24 है ना, so here we are 24 plus 5 x square. So इधर इसका 169 minus x square minus 26 x. Okay, so here we have 4 x square, 4 x square. तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं अब अपने पास में ये 90 इसमें ऐड करेंगे तो that will be here 259।
माइनस का 259 हो जाएगा, minus 259 here we have, so x square minus 26 here minus 26, तो यहाँ से टू ये आपके पास में कितना आएगा यहाँ पे 245 and this one two minus 259, so here you will get here minus 14। Okay, so here we have so two x square minus thirteen x minus seven. अब इसके फैक्टर करोगे आपके पास में, this you will give the two x square minus fourteen x plus x minus seven. Okay, so x is equal to क्या आ रहा है, सेवन आ रहा है आपके पास में यहाँ पे। So x can never be, so we have यहाँ पे आपके पास में x की वैल्यू सेवन दी है, तो answer to this question we have third option. तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन what is the arithmetic mean of the 50 term of an AP with first four, with first terms क्या, with first terms 4 and common difference is 4। तो आपके पास में 50 टर्म्स है, तो AP will be here, first term क्या है 4 है एंड कॉमन डिफरेंस भी है 4, so AP will be here. So you have to find out the last 50th term. 50th term आपके पास में कितना आ रहा है, 4 plus 49 into 4। Okay, so this will be है, सो 4, तो यहाँ पे आपके पास है 196 आएगा, so 196, this is 200। Okay, so what will the arithmetic mean, so there will arithmetic mean will be here. So we have how many 50 terms and 4 plus 200 upon this is 2 n a plus l upon 2. Okay, so 50. Okay, so 50 cancels, we have here 102. So answer to this question we have fourth option. Okay, so this one. Next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें ये 105, the what is the coefficient of mean deviation of 21, 34, 23, 39, 26, 37, these observations के taken from mean. Okay, so ये 10 ऑब्जर्वेशंस है, तो अगर अपने इनका मीन निकालें, so what will the their mean, so इनका सबका सम क्या 300 आ रहा है upon 10, so what is the mean here we have 30। So अब इनका क्या है अपने को देखो यहाँ से ये x है, सभी इसमें यहाँ पे आपके पास में सभी ऑब्जर्वेशंस को लिखा 34, 23 and 39, 26, 37, 40, 20 and 33, 27। Okay, सभी हो गया। So you have to take the absolute value of the deviation of all the observation from mean, ये इनसे आपको ये करना है, ठीक है। तो यहां से आपके पास में क्या आ रहा है, ये 9, यहाँ पे 4, ठीक है, 7, तो ये आपके पास में 9, यहाँ से 4, यहाँ पे 7, 10, 10, यहाँ पे आपके पास में 33 भी है here 3, यहाँ पे फिर आपके पास में 7, तो इनका सबका सम आपके पास में देखो 66 आ रहा है। Okay, so what is the mean deviation? Mean deviation will be here, we have sigma x minus x bar upon n, so this will be 66 upon 10, so this is 6.6. So coefficient of, of mean deviation, तो coefficient of mean deviation क्या होता है, 66 point, मतलब mean deviation, mean deviation upon arithmetic mean, ये आपके पास में upon, so what is the x bar, that is 30, so this will give the 0.22. Okay, so answer to this question we have second option. The next question, the algebraic sum of the deviation of this set of the values of x1, x2, x3 measured from 100 is minus 20, and the algebraic sum of the deviation of the same set of the values measured from 92 is 140. तो इसका मतलब क्या है, आपके पास में सभी ऑब्जर्वेशंस का डेविएशन किससे, 100 से कितना आ रहा है, माइनस ट्वेंटी आ रहा है। तो इसका देखो कैसे, x minus x one minus hundred plus x two minus hundred, so that will give the, यहाँ पे आपके पास में x n minus hundred that is equal to what, minus twenty, इस तरीके से आ रहा है। इसको देखो आपने जब सिंप्लीफाई करा तो आपके पास में क्या आ रहा है, x one plus x two x n minus hundred n that is equal to minus twenty. तो similarly the sum of the deviation of all the set of the observation, मतलब sum of the deviation of the all the observation from 92 is we have 140. तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, देखो 1 x1 plus x2 plus x3 xn minus, so from 92, so 92 n that is equal to we have 140. आप इन दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करोगे तो we have n, so यहां से आपके पास में माइनस एट एन आ रहा है। Okay, this is we have minus 160, so n is equal to we have 20. So number of observations are we have 20. So what is the mean of the values? तो अपने पास में क्या है, सबका n की वैल्यू यहाँ डालो, so you will have so x1 plus x2 xn, तो यहाँ पे ये 2000 हो जाएगा, उधर जाएगा तो कितना होगा आपके पास में 1980, 1980, क्लियर है। तो यहाँ से आप क्या है 20 बाहर ले लें, तो 20 बाहर लोगे तो मेरे को ये बताओ 10 तो नीचे आ जाएगा, तो फिर एक क्या आएगा आपके पास में 2 और आएगा तो 99 बचेगा। तो यहाँ पे क्या आएगा x one plus x two plus x three x n. So यहाँ पे 20, this is 99। So what is the arithmetic mean, what is the mean of the values, that is 99. So answer to this question we have fourth option. Next question. So अब क्वेश्चन में ये पूछा है, so if the algebraic sum of the deviation of the same set of the values measured from the y is 180, then what is the value of y? Okay, so आपके पास में देखो x1 plus x2 plus x3 xn, these are 20 observations. Okay, so from 180 from y, so this will be measured from y, so you will get here ny, that is 20y, this is equal to what 180. So यहाँ पे इसकी वैल्यू मैंने अभी निकाली थी 1980, so 1980, okay, so minus, so this is 20y, so this will give you the what equal to, this is 1800, 1800, ठीक है। So this is equal to y, this is equal to 20y, so y is equal to we have, so यहाँ पे 90, okay, so value of y we have here 90. So answer to this question we have third option. Next question, so what is the mean of the marks? तो next question क्या है आपके पास है, the marks obtained by the 51 students in a class are in AP with its first term कितना है 4 and common difference is 3. So first term कितना दे रखा है अपने को 4, what is the D 3. Okay, so how many number of terms are there? So आपके पास में देखो 51 टर्म्स है। अगर एपी में नंबर ऑफ टर्म्स क्या ऑड हो ना, तो middle term will be the mean of that AP, तो उन्हीं सभी टर्म्स का मीन होता है। किस केस में, जब if you are having the number of terms in AP are odd, so then mean of that arithmetic mean will be the middle term. तो इसमें देखो आपके पास में मिडिल टर्म क्या आएगा आपके पास में, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं 51 है, तो आपके पास में mean will be here, mean of the marks will be here, so 50 plus 51 plus 1 upon 2, that is 26th observation.
ठीक है, ये आपके पास में ट्वेंटी सिक्स ऑब्जर्वेशन आपको निकालना है। So you will get here that is 4 and 25 into 3. Okay, so this will be 75 and plus 4, 79. So answer to this question we have fourth option. Okay, the next question. So next question we have 110. So what is the median of the marks? Clear है? तो यहाँ पे देखो marks obtained by the 51 students, so they are in AP, so they are all the terms in AP, that is the increasing AP, increasing AP, so all the terms are arranged in increasing order. Okay, so आपके पास में जो middle term होगा that will be median. So because we have already here the terms are arranged in increasing order, increasing order में, तो middle term will be the median here. So middle term आपका क्या था, T26 था, तो आपके पास में so here the median will also remain same. तो सेकंड ऑप्शन, तो आपके पास में median will be here 79. Okay, next question. So next में देखो आपको पूछ रहा है the marks obtained by the 51 students in a class, again same question, that is paragraph. So what is the sum of the deviation measure measured from, we have median, median से आपको मेजर किया गया, ठीक है ना। So sum of the deviation of that is measured from the what, measured from the median. So आपके पास में मीडियन 79 था, तो देखो अब इसमें कैसे करना है। तो आपके पास में सारे ऑब्जर्वेशन फर्स्ट क्या था, 4 था, सो नेक्स्ट वन 8, ये x हो गया इधर, फिर here we have so sorry 7, ये 7 common differences. So middle term here we have the, so last one क्या आ रहा है आपके पास में, last one we have here, so 51 term, so 4 that is यहाँ पे देखो आपके पास में, सो टी 51. Okay, so that will be here we have 4 plus, so that is 50, and this will be here we have so 3 into 50, so 150, so 154. Okay, इस फॉर्म में आएगा आपके पास में। तो लास्ट टाइम आपके पास में 154 आ जाएगा। तो इसमें देखो आपके पास इस तरीके से रहेगा। Okay, so middle term is here भी है, मिडिल टर्म आपके पास में कितना है, तो सम ऑफ द डेविएशंस करना है अपने को ना, तो x माइनस क्या करेंगे, ये यहाँ पे मीडियन जो भी है, तो इसमें देखो आपके पास में मिडिल टर्म क्या है 79, सो कॉमन डिफरेंस कितने का अपने पास में 3 का, सो इससे 3 आपके पास में 76, इधर क्या आएगा 82। Okay, if you take the deviation of all the observations from the median, तो आपके पास में देखो यहाँ पर आपके पास में इसका जब मैं किससे 82 से, तो यहाँ पे देखो आपके पास में इधर 79 से जब इसका डेविएशन निकालेंगे तो आपके पास में क्या आ रहा है 79 से, दिस इज 0। ओके, तो इधर फिर आपके पास में माइनस थ्री, ये 3 आएगा। तो जितनी ऑब्जर्वेशन ऊपर की तरफ होंगी, अब ये आपके पास में कितना है 79, तो इधर माइनस का कितना मिलेगा आपको, माइनस का 75, और इधर ये प्लस का 75 मिलेगा। ओके, जितनी ऑब्जर्वेशन ऊपर की तरफ है above the middle term they are negative, the same number of observations are there below the middle term, तो वो दे आर पॉजिटिव। तो इनका सबका सम करेंगे तो what will the sum of the deviation, sum of deviation क्या रहेगा आपके पास में, तो जीरो हो जाएगा, this will be zero. Okay, answer to this question भी है सेकंड ऑप्शन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो आपके पास में प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है, there are the 90 applicants for a job, some of them are graduates and some of them have less than the 3 years experience. ठीक है, उनमें से कुछ ग्रेजुएट हैं, ठीक है, और किसके कुछ के पास में क्या है, they are having the experience less than the 3 years. तो क्वेश्चन में देखो आपके पास में क्या है, अब इसमें देखो नंबर ऑफ ग्रेजुएट्स, तो एटलीस्ट 3 इयर्स एक्सपीरियंस, तो how many number of graduates are there which are having the at least 3 years experience, so 18। ठीक है, उनमें नॉन ग्रेजुएट कितने आपके पास में 9 है, 9। सो इधर क्या है, less than the 3 years experience, तो तीन, तीन साल से कम एक्सपीरियंस वाले कितने आपके पास में, सो, जिनके पास में 3 या 3 से ज्यादा का एक्सपीरियंस है दे आर 18 एंड 9, और जिनके पास में 3 साल से कम है, 3 साल से कम का एक्सपीरियंस है दैट इज 36 एंड 27, 27 आर नॉन ग्रेजुएट। अब देखो इसमें क्या कह रहे हैं, let G be the event that the first applicant interviewed is a graduate and T be the event that the first applicant interviewed. तो T जो इवेंट है कि that the first applicant is interviewed Has at least 3 years experience. इसका मतलब क्या है, T is the event that the selected applicant is having the experience of at least 3 years. उसके पास में कम से कम 3 साल का एक्सपीरियंस है, ठीक है ना। तो टी का आपके पास में ये वाले से होगा। तो अब इसमें क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, तो what is the P G intersection T. तो इसमें देखो अगर अपने ऐसे देखें, सो पी यही देखते हैं, तो P G intersection T bar, so this will be P G minus P G intersection T. So G is the क्या है, the probability that the selected candidate is graduate, यही तो बोला है। G be the event that the first applicant interviewed is a graduate. So um, how many number of graduates are there? 54. So this is 54 upon 90 minus the selected candidate must be graduate and must have the at least experience of the 3 years. तो आपके पास में less than 3 years experience. So इसमें क्या है, must have the at least 3 years experience. तो आपके पास में क्या आएगा, 18 upon, here भी है 18 upon 90. Okay, तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करते हैं तो देखो आपके पास में क्या आएगा, 1 अपॉन 5, ठीक है, और इधर आपके पास में this is 18 की टेबल से, so we have 2 upon 5. So answer to this question we have 2 upon 5. तो which option is correct here we have, तो सेकंड ऑप्शन, तो ये आंसर आ जाएगा। The next one, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या है, let G be the event. G क्या है, इवेंट है that the first applicant interviewed is a graduate. तो फर्स्ट वही है same, T be the event that the next. अब इसमें पूछा क्या है, पी जी कंडीशनल प्रोबेबिलिटी आ गई, ठीक है, P G upon T bar. So this will be equal to what we have, so this will be equal to P upon, what does it mean, P T bar. So ये आपके पास में T bar will be the event that the first applicant interviewed has. इसमें क्या है, एटलीस्ट टी किसके लिए था, जिसके पास में कम से कम 3 साल का एक्सपीरियंस हो। अब इसमें वो कैंडिडेट आ जाएंगे which are having not the experience of 3 years, मतलब उनके which are having the experience less than the 3 years. तो पी टी बार वो एप्लीकेंट होंगे जिनके पास में एक्सपीरियंस 3 साल से कम है। तो how many those are these? So we have here 36 and 27, 63। तो इसका प्रोबेबिलिटी आपके पास में, इसका तो अभी निकाला है, ये कितना था 2/5, ठीक है। So here we have 63/90, इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास में देखो क्या आ रहा है, so 2/5 and this is 90 upon 63। So this we have 18 and इसको सिंप्लीफाई किया फिर आपके पास में 9 की टेबल से ना, तो ये आपके पास में 9 की टेबल से इधर कितना आता है 2। So this is 4/7। So answer to this question we have the 4/7। Okay, next question. So in this question we have to find out, so what is the P T bar G bar. So देखो what does it mean. So यहाँ पे आपके पास में ओके, तो यहाँ से इसका मतलब क्या है, जो सिलेक्टेड एप्लीकेंट है वो आपके पास में नॉन ग्रेजुएट भी होना चाहिए, ठीक है, नॉन ग्रेजुएट होना चाहिए, और साथ में क्या होगा, जिसके पास में 3 साल से कम का एक्सपीरियंस हो, ये ठीक है ना। तो less than the 3 years experience, तो आपके पास में नॉन ग्रेजुएट that is 27, ऊपर क्या बनेगा आपके पास में 27/90 अपॉन में, so selected candidate is applicant is non-graduate. So how many non-graduates are there? So we have 36, 36 upon 90. Okay, ये cancel. So ये आपके पास में 9 की टेबल से कटता है, this is 3 by 4. So answer to this question we have fourth option. Okay, so the incidence of suffering from a disease among the workers in a industry has a chance of 33 and 1/3%, ये गिवन है, क्लियर है। सो आपको इसमें देखो, फिर इसमें पूछा what is the probability that the exactly 3 out of 6 workers suffer from a disease. So the probability क्या है किसी एक लेबर की, मतलब किसी वर्कर की, उसमें क्या है बीमारी से पीड़ित होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो कितनी दे रहा है इसमें, सो 33 and one upon three percent. Okay, तो इसको देखो अपने मिक्स नंबर में चेंज करें तो अपने पास में ये कितना बनता है, hundred upon three, that is one upon three हो गया। क्लियर है, उसका परसेंटेज निकालेंगे ना, so that will give the here we have. तो यहाँ से आपके पास में देखो अब इसमें क्या है, तो उसके वर्कर के एक बीमारी से पीड़ित होने की संभावना इतनी दे रखी है। तो what is the P A, so अपने लेट कर लेते हैं। So P A will be here, तो कितना होगा आपके पास में, so P A we have equal to what, so one upon three. Okay, तो इतना कह रहा है, so this will be one upon three. So what is the probability that the, so probability that the that worker is not suffering from the disease, so that will be two upon three, ये रहेगा आपके पास में। So what is the probability that the exactly three out of the six workers suffer from a disease, तो सो यहाँ से अपने पास में बाइनोमियल थ्योरम का, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का यूज करेंगे, तो that required probability will be here six C three, clear है, suffering from what, so one upon three raise power three and two upon three raise power three. So this we have twenty and this is eight, यहाँ पे आपके पास में थ्री रेस पावर सिक्स आ जाएगा, तो three raise power six, so this you can write down nine raise power three, that is so one sixty upon seven two nine. So answer to this question we have fourth option. Okay, the next question, तो नेक्स्ट में देखो अब what is the probability that the no one out of the six workers suffer from a disease. So worker is not suffering from the disease, the probability is two by three. So all the six workers are not suffering from the disease. So what will the probability we have, यहाँ से प्रोबेबिलिटी क्या आएगी आपके पास में, तो देखो P will be equal to P A bar, ठीक है, रेस पावर सिक्स, ये आएगा आपके पास में, that is two by three raise power six, sixty four upon seven two nine. Okay, so answer to this question we have second one. Next question, अब इसमें द इंसिडेंस ऑफ, फिर इसमें क्या पूछ रहा है, what is the probability that the at least one out of the six workers suffer from a disease. तो अपने इसमें ऐसे ले लेते हैं, the required probability will be here one minus, so none of them is suffering from the disease, तो that will give the probability of at least one of the worker is suffering from the disease. तो one minus none of them is suffering, ये आपके पास में आ जाएगा, that is six. So one minus we have sixty four upon, अभी निकाला है सेवन टू नाइन। सो इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो आपके पास में कितना आता है, seven two nine minus sixty four upon seven two nine. So this we have five, Okay, so यहाँ पे 6 and 6, so this is 7 to 9. So answer to this question we have second option. Next question. So next question में देखो आपके पास में, so this we have the given the frequency distribution, frequency data दिया हुआ है, क्लियर है। यहाँ पे आपके पास में ये क्लास दी हुई है, ये फ्रीक्वेंसी दी हुई है। सो टोटल फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है, 120 दे रखी है। तो then mean is क्या है, 50 है। तो P और Q की वैल्यू पूछी है। तो अपने पास में देखो यहां से पहले इसको देखो, इसका मिड वैल्यू निकालना पड़ेगा। मिड वैल्यू निकाल कर फिर आपके पास में एफ एक्स निकालना पड़ेगा। तो अपने पास में mean is given to you, so from here तो आपके पास में P और Q में दो एक इक्वेशन आएगा। पहले तो इक्वेशन ये देखो, इनका सबका सम कितना है 120। तो ये देखो यहाँ पे आपके पास में two P minus two Q बन गया। So two P minus two Q, so two P minus two Q we have equal to, so here we have this is, तो यहाँ पे आपके पास में this is 49, 49 and so 68, 68 इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे 120 minus 68, so this we have 2 and 5, so P minus Q, ये 2 कॉमन है यहाँ से, P minus Q we have equal to 26, एक इक्वेशन ये आ गई। ओके, सो अब अपने पास में देखो यहाँ पर इसका क्लास कितना है, so 0 to 20 and 20 to 40 and 40 to 60 and 60 to 80 and 80 to 100, ऐसा गिवन है, क्लियर है। So what is the frequency, frequency we have here, so 17 and P plus Q ये गिवन है ऐसा, so 32 P minus 3Q and 19। Okay, so we have to find out पहले फर्स्ट मिड वैल्यू, मिड वैल्यू निकालो इसके 10, ये कितना आ रहा है यहाँ पे आपके पास में 60 30, सो 20 20 का डिफरेंस है यहाँ पे ना, तो आपके पास में इधर सो 50 and 70 and this we have 90। अब इनका प्रोडक्ट देखो एफ एक्स, एफ एक्स आपके पास में क्या आ रहा है, so here we have 170 and 30 P plus Q. Okay, so here we have so this, so 1600, ठीक है, इधर ये 70 से मल्टीप्लाई किया P minus three Q, और इधर आपके पास में this we have 90, so this will be 1710। अब इनका sum, so we have x bar, यहाँ पे आपके पास में sigma F x upon sigma F that is equal to we have 50। Okay, जब इसमें आप इसको सबको, जब इसमें आप वैल्यू पुट करोगे ना, यहाँ पर आपके पास में एक इक्वेशन बनेगा five P minus nine Q is equal to one two six, ये सॉल्व करने पे। ओके, तो अब अपने इसके साथ में इसको सॉल्व करेंगे। So P minus Q is equal to we have 26। तो इसको अपने किससे मल्टीप्लाई कर लो, या तो 5 से मल्टीप्लाई कर लो। सो 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो we have here, so this is five P minus five Q and this is 130। अब इनका डिफरेंस लेते हैं तो Q is equal to कितना आ रहा है, 1। Q कितना आ गया, 1। अब Q की वैल्यू यहाँ डालो आपके पास में, that will be here, तो आपके पास में कितना आ रहा है, सो Q की वैल्यू डालेंगे तो ये this is 135। So five P is 135, so P is equal to 27। So P की वैल्यू 27 होगी, Q की वैल्यू 1 हो गई। So what is the value of P here we have, P is here we have 27। Okay, so next में देखो आपके पास में Q की वैल्यू पूछा होगा, Q की वैल्यू है, तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में, so what is the value of Q, Q is here 1। Okay, so next question, अब इसमें देखो P की वैल्यू हमें पता है, Q की वैल्यू पता है, है ना। अब इसमें क्या कह रहा है, if the frequency of the each class is doubled then what would be the mean. तो फ्रीक्वेंसी क्या है of each class is doubled. So here we have class क्या है, देखो इसमें, so 0 to 20, 20 to 40, so 40 to 60 and 60 to 80, 80 to 100। Okay, यहाँ पे आपके पास में P और Q की वैल्यू पता है हमें 17 ये F, सो यहाँ पे 28 आएगा। यहाँ पे आपके पास में फ्रीक्वेंसी को डबल करना है, ठीक है ना, उस फ्रीक्वेंसी को लेना है। सो that we have 32, तो अब इसमें 27 and minus Q that is 24 and 19। अब इसका आपको डबल करना है, double 34, 56 and 64, 48, 38। And now what is the x? X we have mid value, so that is again we have 0 to here 20, that is 10, 10 है। फिर आपके पास में वही है 20 20 का डिफरेंस है आपके पास में 30, 50 एंड 70, 90। ओके, तो you have to find out, ये आपके पास में इसको कैपिटल एफ ले लो ऐसे ना, तो ये आपके पास में कैपिटल एफ आ गया, तो कैपिटल एफ एक्स ले लेते हैं ना, तो ये इसका सम लेना अपने को। देखो तो ये आपके पास में कितना आ रहा है, 340 आ रहा है।
So here we have 18, 0 and 15, 16, 60, 80 and this we have 64, तो इसका 32 बनेगा, तो 0 0 and we have 20 and 32। Okay, so यहाँ पे आपके पास में 0, सो 56 5, सो यहाँ पे 28 and 5, so here we have 0, so 72 and so we have 27 34। Okay, तो अब इसमें आपके पास में what is the mean of the new set of observation, आपके पास में क्या मीन क्या बना इसमें, X bar is equal to sigma F X upon sigma F. अब आपके पास में ट्वाइस किया था ना आपने फ्रीक्वेंसी का, तो दिस इज 240। तो ये आपके पास में इनका सबका सम करते हो तो you will get here 12,000 upon 240। So this we have, यहाँ पे आपके पास में यहाँ ये 50, so 5, okay, so this will be 50। Okay, so arithmetic mean of the new set of observation when the frequency is doubled, तो आपके पास में नए क्लास बन गया आपके पास में इसका, that will the 50। तो ये आपके क्या है NDA फर्स्ट पेपर का सॉल्यूशन था 2022 का। Okay, thank you.